हेलो फेंट्स वेलकम टू ओल्ली आये सिंदी आजके सेशन में फ्रेंट संबाद करने वाले हैं चैप्टर आपका जो सेवन शेत्री आकांशाय रिजनल एस्पारेशन्स जब आप आंत्रिक सुरक्षा इंटर्नल सिक्वेरिटी को पढ़ते हैं आपने जीएस पेपर में मेंस इस पेपर में उसके लिए भी यह बहुत इंपोर्टेंट है 2020 की बात करेंगे 2020 में जो मुख्य परिक्षा का पेपर हुआ तो उसमें दो प्रश्ण जो है यहां से डिरेक्ली पूछे गए थे कि जो यह शेत्री आकांशाय है जो यह शेत्रवाद है अलगाववाद है उसके पीछे रीजन क्या है cultural influence को लेकर जो question है वैं पूछा गया था तो इस तरह के जो topics है यह आपको एक basic दे देते हैं इस तरह के chapter बाकर topic आपको जो है वैं cover कर लेना है topic cover करने का सही तरीका यही होता है कि first हम उसका basic जाने शेत्रवाद है क्या ठीक है अलगाववाद जो है कहा से जो separatism में कैसे शुरू हो रहा था इंडिया में कहां से कैसी प्रोसेस चले थी कौन पॉन ऐसे शेत्र है जो की autonomy जो है विस्वायत था की मांग और जादा कर रहे थी इन सभी बातों पर हम विचार इस class में करेंगे ठीक है clear चलो तो शुरू करते हैं और आज हम बात करने वाले हैं किसकी regional aspirations chapter number 7 राश्ट निर्माण की चनोती एक दल की प्रभुत्व का दौर नियो जित्वी कास विदेश संबंध कॉंग्रिस चनोती अप्रोनर स्थापता और लास्ट हमने emergency की बात की ठीक है तो देखो आज हम बात करेंगे शेत्री आकाल चाओं की शुरू बात था कि रास्ट निर्माण के लिए जो हमारे सामड़े challenges थे जो nation building के वही पर हमने पूरे नहीं कर लिया था chapter 1 में तो integration की process चल रहा था प्रिंसलिय स्टेट को देशी रास्तों को हमने integrate किया था लेकिन उसके साथ साथ ये जो autonomy मांगने वाली जो बात थी ना ये खतम नहीं anti-80s के आसपास हम देखेंगे कि बहुत जादा बढ़ गए थी और ऐसे में भारत सरकार को भी देश की एकता और अखंडता को बचाने के लिए जरूरी हो गया था कि किस तरीके से वह power sharing करें और जो शक्तिया है वह इनको प्रदान करें आया समझ में सो देखो ये chapter आपको क प्रदाकार का जो नजरिया है वह क्या है इसके लिए government constitution में किस-किस चीज़ को मानता है शेत्री आकानशाओं का मतलब क्या है यह क्यों उटती है कैसे इसको solve कर रहा है भारत के संदर में 60-70 और 80 के दशक में जो इस तरह की आकानशाओं उटी वो क्या है तर आपका दाइर केंद्र के पावर अपने पास रखना केंद्र के पास जादा शक्ति होती है इस चीज का विरोथ करना महुस्सी चीज़े जो है फिर शेत्री आकानशाओं में आती है अचाहे अपनी भाशा को लेकरो जिसे के तमिल नाडू की बात करेंगे देश का पहला ऐसा राज था जो शेत्र हम कह सकते हैं जैसे कि हम उत्तर से शुरू करें तो जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर 1947 से एक बड़ा ही विवादित मसला रहा भारत और पाकिस्तान के वीश में ना केवल भारत पाकिस्तान बलकि वहां की जो रियाया थी वहां की जो जनता थी उसकी में तो अपनी अपनी आकांशाय थी ना उसके अपनी विकास की धार्णाय अलग थी वहाँ पर उस वक्त जो राजा है वह हरी सिंग थे देखेंगे कि उन महराजा के द्वारा किस तरीके से भारत पाकिस्तान से डरने के बाद भारत में वह विलाई पर हस्ताक्षर कर दिये धारा 370 की हम बा थोड़ा सा वो चैप्टर हो सकते वो टॉपिक वो परग्राफ ऐसा हो सकते कि आपको लगी के रही बहुत ज़्यादा फैक्ट है कि कब कौन आया किसके बाद कौन सीम आया किसके साथ घटबंधन की सरकारवनी कब है अगर आप याद रखेंगे तो आपको यहां की जो यह बनती है मैं बोबा मुफ्ती ठीक है अब देखो जम्मु कश्मीर की बात करेंगे 2019 के बाद पुनरगटर अदिरेम प्लस करंट अफेर देखेंगे बच्चों है ना पंचाब की बात करेंगे कि किस तरीके से आपको बदा होना चाहिए कि जब साम्रदाएक दंगे इतने नंकाना साहब की हम बात करें पाकिस्तान में चला गया तो यहां पर देखो की विभाजन की बात से ही यहां पर कुछ-कुछ जो चीज़े हैं वो चलती रही राजनेतिक संदर्व क्या था यहां पे कौन सी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी थी जो की अलग होने की मांग कर रही थी उनकी कब-कब कौन-कौन सी मांगे माने गई कब जो है वैस समझोता हुआ ठीके इसमें हम देखेंगे हिंसा की चक्र में हम इंद्रा गाधी जी की बात करेंगे इंद्रा गाधी जी फिर हम सिख दंगों की बात करेंगे है ना और फिर हम बात करेंगे शांती की और इसम कि पंजाब समझोते के नाम से जाना जाता है उसके बाद शांती लेकि नभी भी हम देखेगे कि धर ने पेश थोड़ा सा अपनाने के कोशिश की जा रहे ये स्टेट में पर जाधा तर आपको सिख बहुत संख्यक पंजाबी सूबा, काली दल, कौन-कौन कब-कब आया किस तरीके से उन्होंने मांगी उन सभी बातों को हम करेंगे ठीक है फिर हम बात करेंगे नौर्टीस्ट की तो पंजाब और जम्मू कश्मीर के आलावा अगर हम सैवन सिस्टर्स नौर्टीस्ट की बात करें, 24-25 किलोमीटर एक लंबी सक्री पट्टी है जो कि भारत को जोडती है पूर्वुत्तर से शुरवात में देखेंगे कि बहुत सारा पूर्वुत्तर का ऐसा हिस्सा था जो खुद को भारत का अंग नहीं बानता था होने लगता है कि कभी हम पर भारत में जहां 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 बिसकली कि आगर आप वहां से सीमा बहारत की लगा रहे हैं तो ऐसे भी बिटिश हुकूमत नहीं रही तो भारत में क्यों विला हूँ तो वहाँ पर मांगे कैसे उठती रही देखेंगे कि शुरवात में जो है अगर हम तुरुपरा को छोड़ दे और मनिपूर को छोड़ दे तो उसके बाद जो सारे स्टेट है वह असम ही कहलाता था कैसे असमी भाषा थोपी गए उसकी बाद अरुनाचल प्रदेश है नागलेंड और बाकी सब जो वह अस्तित्व में आते हैं अभी भी देखेंगे आप बोडो लेंड और बाकी सारे चीज़े चल रही आपने लाल जो डेंगा है उनका नाम सुना होगा लाल डेंगा एक कुछ चीजे जो है वह बताई गई हैं तो क्यों आखर यहां पर स्वायत था कि मांगूई अलगाववादी आंदोलन क्या थे बाहरी लोगों के खिलाफ एक तरह का नहीं जो बाकि इन दोने जगा नहीं था बाहरी लोगों के खिलाफ देखो जब संसाधन सेमित होते हैं औ पर आपको किसी ऐसे परसन से share करना पड़ जाए जो आपके इलाके करना हो आपको लगता है कि आपकी शक्ति आपके resources कम हो गए वो किसी और को चलेगा है जो benefit आपको मिलना था वो किसी और को चला गया ऐसे में क्या है अगर आप देखेंगे तो नागरिक्ता संशोधन जो 34 में क्यों देखते हैं वहाँ पर resources limited है अगर हमारी total आबादी का 2 या 3% हिस्साही वहाँ है अगर हम population wise कहें तब हम देखेंगे कि किस तरीके से जो है वहाँ पर बाहरी लोगों के साथ ये भी एक खत्रा रहता है कि उनका culture उनकी भाशा जो पुर्वत्तर वालों की है वो भ अलगाबवाद हैना reasonableism और separatism की बाप करेंगे इस से हमें निपटने के लिए सम्विधान में क्या-क्या उपाय दिये गए और हम इससे कैसे निपटेंगे problem को समझो problem को solution समझो UPS या बस आप से यही पूछता है ठीके problem क्या है क्यों है solution क्या है कैसे है बस यही चीज़े है current affair से update रहो सारे यह जो मैंने आपको बता दी कि यह जो basic topic है आपका जो आप आर्थिक सुरक्षा में अलगाब वाश शित्रवाद को पढ़ते हैं उन सभी के लिए काफी important है आया समझ में बच्चो चलिए अब हम चलते हैं आगे so basically इस chapter की शुरवात में जो एक भूमी का ए lines मिलती है जो आपको main sasar writing के काम आती है ठीक है so देखो आजादी के बाद पहले दशक पहले 10 साल में रास्ट निर्मान की जो प्रक्रिया चली उसके बारे में आपने chapter 1 में पढ़ा तो यह जो रास्ट निर्मान की प्रक्रिया एक बार में पूरी थोड़ी हो सकती थी कि आ नारा रास्ट निर्मान पूरा integration जो आप एक बार में कर दो possible ही नहीं था तो वक्त गुजरा जैसे जैसे समाई बीता नए नए चलेंजे आते गए नए चलेंजे आए उससे हम overcome हुए नए नए चलेंजे को अलग अलग तरीकों से सुलजाया गया अलग अलग इलाकों के जो recognize किया जाए उनका culture खत्म ना हो जाए इसलिए शेत्रवात की क्या मागोई बहुत से reasons हो सकते हैं है ना तो हम देखेंगे कि किस तरह से कभी-कभी ये जो उनका expression उन्होंने express किया जैसे कि ये जो इनका अभी व्यक्ती थी संगिय धाचा की बाहर भी चले जाती थी sometimes है ना क् भारत से अलग होने की भी demand करते थे ऐसे मैं देखो कभी-कभी ये आकांशाय हिंसक रूप ले लेती थी संगर्ष लंबे-लंबे संगर्ष हुए केंद सरकार को कई बार समझोते यहां पर बहुत जादा करने पड़े यहां पर सश्ष्टर सैना लगाई गई कंट्रोल किया जम्मू कश्मीर में बार-बार आप देखेंगे रास्पती जो साशन है वह लगा दिया गया है ना अब देखो कि 1980 के दिशक की बात करेंगे तो पूरी ताकत के साथ यह चुनोती उभरी और इस वक्त गैर कॉंग्रिस वात का प्रियोंग भी अपनी अंतिम साह से ले रहा था केंदर में थोड़ी थोड़ी राजनेति स्थिर्ता की स्थिति अब तक बन चुकी थी और ऐसे में हम देखेंगे कि असम पंचाब मिजोरम जम्मू कश्मीर में छेत्री आकानशाओं ने सर उठाया तो बिसिकली हम इस शेप्टर में यह पढ़ेगे कि जो यह शेत्री आकानशाओं हैं इने बल क्यों मिला ऐसी चनोती और तनाओ के प्रती क्या-क्या हमने कदम उठाए लोगतांत्रे कधिकारों और रास्टी एक्ता के बीच में हमने संतुलन के स्थिक से साधा अगर आप शेत्री आकानशाओं को अभीव्यक्त होने से रोकेंगे उन्हें सप भरत में ऐसा नहीं है ना इंडिया में ऐसा नहीं है लोगतंत्र में विवित्ताओं के बीच एक्ता कायम करने के लिहाज से हमें क्या सीख मिलती है हम इसकी बात करेंगे चलिए अब हम बात करेंगे शेत्री आकानशाओं की और उसके पहले 1961 का यह मैप देखो जो की चैप् का पंजाब जम्मु कश्मीर पूरबोतर ठीक है और दक्षिन में द्रवेड आंदोलन ठीक है तो देखो कुश्चन कैसे आ सकता है कुश्चन कुछ ऐसे भी आ सकता है कि पर्टिकुलरली द्रवेड पुर्वोत्तर का है या फिर मतलब किसी से particularly question पूश्चन पूश्टिया जाए या second यह हो सकता है कि समविधान में शेत्रवाद से निपटने के लिए या लोगतंतर से शेत्रवाद को जोड़कर पूशले समविधान से शेत्रवाद को जोड़कर पूशले विकास से शेत्रव तो मेंस में कभी-कभी सीध कभी भी आपको सीधा कुशन नहीं मिल जाएगा कि नौर्ट इस्ट को तो यहां पर आपको थोड़ा सा जो इंटर लिंकिंग है वो मैं आपको प्लास में बताती हूं बच्छो आपको इसको सीखना है ठीक है चलिया यह तो शुरवात होती है छेत जो भी पार किया गया इसमें और अपनी मांग के पक्ष में बिसिकली इन्हों ने क्या किया हतियार उठाया और जब हतियार उठाया तब सरकार ने की जवाबी कारवाही करेगी जैसे कि आप देखेंगे कि अभी 370 हटने के पहले-पहले तक कश्मीर में जो भारती सेना है उसके लिए बहुत negative माहुल बनाया जाता था, कि सैना जो है वह गलत कर रही है, या फिर देखो, जो सच्चाई होगी, मतलब ऐसा लोगों के द्वारा कहा जाता था, ठीके, misconception जो है वह बनाया जाता था, जब आभी कारवारी तो सरकार करेगी, कि सैना करेगी और जब ये करेगी तो अलगावाद की भावना और पंपेगी, ठीक उसी तरह की बात है कि जब आप ऐसी teen age में होंगे, आप मालीज आप 18, 19, 20 आप इस तरह की age में हैं, और आप विद्रोही तेवर आपके हो रहे हैं, ठीक है, चलो 17, 18 की बात कर दें, कि आप इस दौरान बहुत विद्रोही तेवर होते हैं, और अगर गलत तरीके से दबाने की कोशिश है, वह की जाती है, तो ऐसे में जो आप दिखेंगे, कि इस age के जो बच्चे वह ज़ादा क्रोशित हो जाते, आप दिखेंगे, कि इस समय क्यों थोड़ी से होती है, अब वैसे ही क्या हुआ, कि जिस वक्त जबाबी कारवाही की गई, तब जाके, जो स्वायतता की मांग है, जो आटोनोमी की मांग है, अधिकारों की मांग है, ये और भी जादा बढ़ने लगती है, ठीके, कोशिश की गई थी, कि जो हल है, वै कहां मिल जाए, सम्विधान में मिल जाए, चलो इस कुश्चन का अंसर दो, कुश्चन है कि सम्विधान में विविधिता के सम्मान को बुन्यादी सिध्धान्त माना गया, भारतिय रास्टवाद में एकता और विवित्ता के बीच में संतुलन साधने की कोशिश की गई और सांस्क्रितिक विभिन्दिता को एकता के लिए खत्रे की रूप में देखा जाता है देखो कोई एक कतन सही है दो है आपको यह नहीं बता ना कौन सही है बता दो तो एक सही है, दो सही है, तीस सही है, क्या सही है इसमें, देंखो, जो पहला आपका paragraph है, भारत सरकार का नजरिया, उसे हम कुश्ण की माधियम से पढ़ते हैं, भारत सरकार का नजरिया, अब भारत सरकार का नजरिया क्या बनेगा बच्चों गवर्मेंट की आप्रोश तो वही होगी ना जो सम्विधान में लिखा हुआ है और अगर हम अपने Constitution की बात करें तो जो भारत देश का सम्विधान है उसमें डावस्टी विवित्ता की बात की गई है नहीं की गई है बलकि यह बहुत गहरा विश्वास है ना तो सम्विधान में हमने क्या कि अविवित्ता का संबान किया है और यहां पर हम यह मानते हैं कि जो शेत्रिय संस्कृती है जो शेत्रिय संस्कृती है यह इसकी जो विश्ष्टता है इसे हम अच्छा मानते हैं लोक तंत्र के लिए यक्षा मानते हैं है ना तो देखो यहां पर संविधान में बुनियादी सिध्धानते विवित्ता और अलग-अलग जो भाषा समू है भाषा और संस्कृती आर्टिकल 2930 याद करो क्या लिखा है तो हम देखें के कि भाषा और संस्कृती को बनाई रखने का दिकार हमने संव कि भाषा हमने संस्कितिक विविनिता को एक्ता के लिए खत्रे के रूप में नहीं देखा बलकि हमने इसे एक विवित्ता में एक्ता का जो सिध्धानत है विवित्ता में जो एक्ता उसको डोड़ने का प्रयास किया विवित्ता के संबान को बुनियादी सिध्धानत वाना गया सही है बारतिय रास्टवात में एकता और विवित्ता की बीच में संतुलंद साधनी की कूशिश की गई है ये बात भी सही है इसलिए आप्शन नमबर बी जो है इसका सही आंसर होगा कि कोई भी दो कथन जो है वैस सही है ठीके तो देखो यहां पर हम देखेंगे कि छेत करना थोपी जाए हम इस भाषा को प्रात्मिक्ता देंगे हम अपनी इस मदर टंग में जो है इस मात्र भाषा में ही हम शिक्षा और बाकी सारी विवस्थाई करेंगे तो इस तरीके से और इन्हें लोगतंत्र के लिए याद रखना कि जो ये शेतिये समस्याएं है या फिर शेतिये ये अभी व्यक्ती होने इसको अभी व्यक्ती माना जारा है लोगतंत्र में इसको समस्या नहीं माना जारा हाँ सम्टाइम्स जब यह हिंसक हो जाता है तब गवर्मेंट इसको रोकने का जो प्रयास है वह करती है तो विवित्ताओं का सम्मान करना है ना ये और रा आकांशाय है वो गलत है या उठना ही नहीं चाहिए ये बताओ जो रीजनल एस्पाइरेशन्स है जो शेत्री आकांशाय है क्या शेत्री आकांशाय उठनी नहीं चाहिए बिलकुल उठनी चाहिए न मतलब लोकतंत्र में लोकतंत्रिक राजनीती का एक अंग है हाँ इने जाने की जो कोशिश है वैस सरकार को करने चाहिए चलो अब आगे हम चलेंगे और यहां पर हम बात करेंगे तनाव की ठीक है जम्मो कश्मीर की बात करने के पहले थोड़ा सा हम ये जो रीजनल एस्पाइरेशन शेत्री आकांशाएं जो हैं कब-कब तनाव का रूप ले लिय देखो सबसे पहले तो तो जब देश आजाद हुआ अगर हम 1947 से कहें तब हमारे सामने क्या क्या प्रॉब्लम थी तब देश का विभाजन हुआ विभाजन साम्प्रदाई खिंसा कौम के धर्म के आधार पर हुआ विभाजन ठीके हैं विस्थापन कितने लाखों लोग जो है वैं अपने ही देश में रहकर विदेशी हो गए थे बिसिकली तो यहाँ पर देश का विभाजन विस्थापन रियास्तों का विलाए पुनरगठन ये सारी चीज़ें हमने देखी देखी विस्थापन रियास्तों का विलाए पुनरगठन ये सब पढ़ चुके हम है ना राजियों का पुनरगठन तो ये सारी जो प्रक्रिया है 47 में हमें सबी चैलंजिस का जो सामना है करना ही था आजादी के बाद देखो कि हमारे सामने जो कौन-कौन से आखे जो मसले थे तो आजादी के बाद कश्मीर भारत के और पाकिस्तान के बीच में कई बार जो है वे सयूप्त रास्ट यूएन की मध्यस्थिता की द्वारा कश्मीर का जो मामला है उसको सुलजाया गया 1948 की बात हम करेंगे तो हम देखेंगे कि कश्मीर मामला बेसिकली बड़ा ही विवादास पद रहा कश्मीर की जो जादातर आबादी मुस्लिम थी इसलिए पाकिस्तान मानता था कि ये पाकिस्तान का हिस्सा है वहां की जनता ऐसा नहीं मानती थी ठीक है तो आजादी के बाद कश्मीर जो मामला है भारत और पाकिस्तान के बीच में एक विवात का मुद्दा रहा इसके अलावा हम देखेंगे कि ये जो मामला था कश्मीर मामला ये केवल भारत और पाकिस्तान नहीं तो ये भारत पाकिस्तान वहां के जो लोग थे न जो उस जगा पर रह रहे थे तो वो उनकी शेत्रिये जो राजनितिक आकानशाओं का भी मामला था अब ऐसे ही देखो इसके बाद हम देखेंगे कि पूर्वोत्तर का कुछ भाग था पूर्वोत्तर का कुछ भाग जो भारत में विलाई होने से सहमत नहीं था पुर्वुत्तर का कुछ भाग जो भारत में भारती संग में विलाई होने से सहमत नहीं था बार बार स्वायतता की मांग कर रहा था है ना तो ये क्या था सहमत नहीं हो रहा था इसके अलावा हम दक्षिन में द्रवे डांदूलन की बात करेंगे दक्षिन में द्रवे डांदूलन ठीके इन सब की हम बात करेंगे अच्छा देखो आप इसमें एक शब्द बार बार सुनेंगे जिसे की अलगाव बात च्या है ये शब्द मैं आपको बता देती हूँ ठीक अगर हम अलगाववाद शब्द की बात करें आप बार बार शब्द को सुनते अलगाववाद क्या है इसके क्या कारण इससे कैसे निप्टा गा है बस हो गया मेंस का कुशन इससे ज़ादा प्रश्ण नहीं आते बच्चों अगर आप अलगाववाद क्योंकि सीधा सीधा मेंस में अलगाववाद शेत्रवाद इस सभी जो है लिखा हुआ है है ना तो आपको ये सारे जो टॉपिक्स है वे कर लेने हैं तो यहाँ पर हम सेपरेटिस्म की बात करें अलगाववाद जिसे की नाम से समझ में आ रहा है अलग होने की भाववना है ना अलगाव बात क्या है जिसे की आप अलग होना चाहते हैं तो जब क्या होता है कि जब कोई छेत्र जो है जब कोई शेत्र या राज अलग होने की बात करें ठीक है अलग प्रांत या फिर अलग रास्ट की मांग करें so basically ये political disintegration का रूप भी हो सकता है मतलब राजनितिक रूप से अलग हो जाना कि नहीं आप केंद्र का या भारत का हम पर नियंतर नहीं रहेगा तो राजनितिक रूप से जो है एक तरीके से क्या हो जाना प्रथक हो जाना ये हो गया या फिर हम ये कह सकते है कि कुछ जो इस्थानिय पहचान है ठीके इस्थानिय या जातिय पहचान इस्थानिय या जातिय पहचान जब आपकी रास्टी पहचान पर हावी हो जाए ठीके ये हावी हो जाए और यहां से आप अलग होने का सोचो आप एक अलग राज़की मांग करो demand for separate state और ये संस्कृति और सांस्कृतिक और भाषा की आधार पर ऐसा हो सकता है सांस्कृतिक वा भाषा इसका आधार हो सकता है नहीं हो सकता जैसे तमिल नाडू ने का कि नहीं भई हमें तो इस भाषा की आधार पर जो है आप अलग राज़की मांग कर रहा था तो यहाँ पर देखो कि जैसे कि भाषा की आधार पर आधार पर आधार पर आधार परदेश है करनाटका है पंजाब है हर्याना है पंजाब हर्याना भी एवन है पंजाब हर्याना है दक्षिन में अगर हम भाशा की बात करें तो जो दक्षिन है उसमें हिंदी को official language बनाने का जो विरूध है वैं किया गया था देखो proper तरीकी से अगर हम समविधान की बात करें तो समविधान में भाशा को कुछ ऐसे सुलचाया गया था कि 1965 तक हम English का यूज़ करेंगे और उसके बाद हम proper जो है वैं हिंदी का यूज़ करने लगेंगे लेकिन जब देखा कि South के जो state थे उन्होंने बहुत ज़ादा aggressively जो है इसका विरूध किया था और essay में English जो है उसको continue करना पड़ा है Machineด, को है इंग्विश को जो है वैं continue करना पड़ा उसके बाद Hindi और English जो हुए दौनों को बराबर रूपसे रखा गया इसके पहले तक हम देखेंगा कि जो सारे काम यह जाधतर इसपेशली जब हम गावबाद और यह सारी भावना अब जैसे कि हम पुर्वुत्तर की बात करेंगे तो उसमें भाषा की बात थी कि पहले जो है अर्णाचल पिदेश नाका लेंट है है ना मिजोरा में यह सब असम भी इसको प्रौसारे को असम ही कहा जाता था यह तो बाद में लगोंगे 70 के इन सब पर असमी भाषा जब असम सरकार थोपने लगी तो इन सब अलग अलग स्वायत जो प्रांत थे उसकी मांगी तो भाषा एक बड़ा मुद्दा थी है ना कि आज आज आपको मालीचे इंग्लिश नहीं आ रही है अब आप कहो कि बिहार और यूपी जो है ठीक है पू आशा क्यादार पर चाहे करनाटक हो अंध्रा हो महरास्ट गुजरात हो पंजाब हर्याना ये सब अलग हुए अब हम शुरू करते जम्मू कश्मीर से तो आप एक ओवर उन सिनारियो समझ गए बच्चों है ना रिजनल एस्पारेशन क्या क्या हमें पढ़ना है पहली बात हमारी होगे अब दूसरी बात अब हम किस की करते जम्मू कश्मीर की करते हैं इसे समझने की कोशिश करते हैं जम्मू कश्मीर ठीक है देखो जम्मू कश्मीर तो शुरूर बात में हम देखेंगे 370 हम पढ़ चुके हैं आर्टिकल 370 क्या है 370 जो है एक special status की बात करता है विशेश दर्जे की बात करता है जैसे कि ये विशेश दर्जा जम्मू कश्मीर को दिया गया था विशेश राज्य का दर्जा है और इसके अंतर का जम्मू कश्मीर का अपना समयधान था विदान सबा का कारेकाल 6 वर्ष था अपना जंडा था अपनी दंड सहता थी जैसे की भार्टे दंड सहता IPC पूरे भारत में लागू थी तो जब मुकश्वीर में शायद रंधीर दंड सहता थी है न देख ली जगा एक बार तो यहाँ पर क्या था कि इसको special status था बहुत सारी autonomy थी इसकी शुरुवात होती है 1947 से 1947 से हम देखेंगे कि किस तरीके से कश्वीर की अगर हम बात करेंगे तो यह एक रियासत हुआ करती थी ठीके और इस रियासत में राजा थे महराजा हरी सिंग महराजा हरी सिंग ठीके इसकी कहानी ऐसे यह बच्चो इस पूरे मुद्रे की कहानी कि जब निकले लेकिन वहां की जंता ऐसा नहीं मान रही थी उनका अपना मुद्दा था कि कश्मीरी अथ है वह कश्मीरी है वो भारत या पाकिस्तान देखो तीन आप सभी को बताया कि देशी रियास्तों के सामने princely state के सामने बिसिकली तीन ऑप्षेंग थे या तो भारत में शामिल होना या तो पाकिस्तान में शामिल होना या इंटिपेंड़ेंट रहना स्वातंत रहना कश्मीर ने कश्मीर के जो राजा थे उन्हों ने Diamant заou biological चुना स्वातंत रहना पड़ी मह जीमीर ही इतनी इसकी हम थोड़ा सा composition जो population composition जनसंख्या संरचना उसको समझते हैं तो देखो यहां पर क्या क्या चल रहा था जम्मु कश्मीर में हिंसा है सीमा पार आतंकवाद है अगर हम कहें तो सबसे जो शांती प्रिय देश है पाकिस्तान की बात करें तो सीमा पार आतंकवाद का जो मुद्दा है कश्मीर में हमेशा बना रहा कश्मीर में हमेशा घत्रार है पाकिस्तान से हमेशा है कितनी घटनाई हुए राज्लेति का स्थिर्टा जो है जहेली पढ़ी आंत्रिकoff और बाहरी प्रभाव से सामने आएं लेकिन इसके तीन सामाजिक और राजदितिक शेत्र है और इनकी जो सामाजिक संडचना है जो धर्म की आदा है पर जन संख्या जो रहती है उसका कंपोजिशन बड़ा टिपिकल सा है लेकिन हाँ ऐसा नहीं कि मुसल्मान सिक और बाकी धर्मों की अनुवयाई रही है वो भी है कुछ-कुछ संख्या में ठीके यहाँ पर हम देखेंगे कश्मीर की बात करेंगे तो मुक्ह शेत्र जो है कश्मीर का वे कश्मीर घाटी जहाँ पर जैफ्रॉन की खेती होती क्या है जैफ्रॉन तो कश्मीर की घाटी और यहाँ पर जो है कश्मीरी मुसल्मान जो है उनकी संख्या यहाँ पर जादा है बाकी हिंदू सिक्ष बऻ्ध और अनिबी लद्दा की बात करेंगे तो लद्दाग जो है वहाँक पर वहाँ पर केवल मुस्लिम लोग रहते ऐसा नहीं है वहाँ की कंपोजिशन में काफी सारे लोग जम्मू की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर तो जो चोटी पहाड़िया है और मैदानी भाग है ठीक है यहाँ पर जादतर मुख्रूप से हिंदू रहते थे ठीक है चलो तो यह यहाँ पर कंपोजिशन हो गया अब आगे हम चलते हैं और देखो 370 से हम शुरू करेंगे इसको कि 370 के अंतर का जम्मू कश्मीर जो है इसे विशेश राज्य का दर्जा दिया गया एक धारा शामिल किया गया और इसमें विशेश राज्य का जो दर्जा है यह जम् अंतरिक मामलों में विदेशी समबंदों और अंतरिक बाबलों अंतरिक और वाकी बाबलों में कश्मीर के पास थी कि वहाँ की जो अ doubled movement के कश्मीर की और श सर्ओं communities rt kRO U उनको मुख्य मंत्री कहा जाने लगा और जो पहले मुख्य मंत्री वहां के थे वो थे मुहम्मद सादिक ठीके? 2016 में पहली महिला वहां पे CM बनी थी भैबोबा मुफ्ति सो देखो यहां पे हम देखें कि समस्या की जड़े कहां सी थी? बाहरी और आर्तिक जगड़ी 1948 से राजनीती कैसे चेंज हुई? कब यहां पे सशर्ष्ट विद्रो हुए 2002 के आगे क्या हुआ? और फिर जम्मू कश्मीर पुनरगठन अदिरियम 2019 की बात करेंगे देखो बच्चों यह जो लिस्ट है ना यह आपको हेल्प करेंगी कब किसका साशन रहा? कौन-कौन सी सरकार रही? सरकार का प्रमुक कौन रहा? ठीक है? तो थोड़ा सा देखो कि 1947 में थे महराजा हरी सिंग यह विलाई करेंगे बारत में विलाई पत्र पर हस्ताक्षर करेंगे जब पाकिस्तान के घुस बैठी है जो है यहाँ पर घुस आएंगे ठीक है पाकिस्तान जो बहुत सारे लोगों के यहाँ पर अपना भेज देता है यहाँ पर एक तरीके से कबजा करने के लिए और ऐसे में वो भारत के साथ भारत से सहायता वांगते पर भारत निका की सहायता तबी करेंगे जो विलाइपत्य पर हस्ताक्षर करेंगे और ऐसे में हम देखेंगे कि ये विलाइपत्य पर जो हस्ताक्षर है वे कर देते हैं ठीके ये 1947 क्या सपास की बात है अब देखो इसकी बात क्या हुआ और 1948 में आत बेटे थे हैं ना फारुग शेक अब्दुल्ला की मृत्तियों के बाद फारुग अब्दुल्ला आते हैं एक बार इनकी जो सरकार है उनको अटा दिया गया था दूसरी बार जब फिर से चुनाव हुए तो फिर से जो शेक अब्दुल्ला है फारुग अब्दुल्ला है यह 2002 में और 2014 में जो है मुफ्ति मुहम्मत की सरकार बनी थी और जब इनकी मृत्ति हो गई थी उसके बाद 2016 में हम देखेंगे जो महभूव मुफ्ति जो इनकी बेटी थी ये सरकार में आती है मतलब ये सरकार की प्रविमुक बनती है ये CM बनती है और 1965 के पहले शेक अब्दुलर चीजों में संचोधन हुआ फिर मुख्य बंत्री कहा जाने लगा तो 65 में मुहम्मत सादिक जो है मुख्य बंत्री बने क्लियर हो रहा है 2009 में उमर अब्दुल्ला की सरकार आती है ठीक है तो ये कुछ ऐसे आकड़े हैं कब किसकी थोड़ी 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 बाचीत बाक पर है जम्मू कश्मीर को थोड़ा सा समझते हैं बच्चो जम्मू कश्मीर ठीक है ये जो प्रॉब्लम है ये शुरू कहां से हुई सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी समस्या की चलो यहां पर समस्या क्या थी चलंजिस जो है वह कहां थे और कहां से शुरू हुए तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये थी एक जम्मू कश्मीर जो है वह एक राजसी रियासत थी राजा की रियासत राजसी रियासत थी माराजा हरी सिंग है ना कौन थे यहां पे राजा माराजा हरी सिंग थे और जब देखो भारत सोतंत्र हुआ सारी रियास्ते भी सोतंत्र होगे इनके पास तीन आप्शन्स थे या तो भारत में शामिल हो जाओ या तो पाकिस्तान में शामिल हो जाओ या तो फिर सोतंत्र रह लो ना भारत ना पाकिस्तान है ना भारत ना पाकिस्तान ठीक है ना भारत ना पाकिस्तान स्वातंतर रहने का इंडिपेंडेंट रहने का अब इनों ने तो इंडिपेंडेंडेंट रहने का विकल्प चुल लिया पर क्या बाकी लोग भी ऐसा मानते थे तो अब देखो यहां पर नेक्स्ट हमें याद रखना है कि पाकिस्तान यहाँ पे क्या सोच रहा है पाकिस्तान का क्या मानना था कि कश्मीर की आबादी कश्मीर की आबादी मुसल्मान है और इसलिए यह है पाकिस्तान का है कि लेकिन वहां के लोगों का ऐसा मानना नहीं था ठीके जो कश्मीर के स्थानिये लोग थे वो उनकी पहचानती कश्मीरी या कश्मीरियत कश्मीरिय या कश्मीरियत कश्मीरी या कश्मीरियत यह वहां के इस्थानिय लोगों की पहचान थी एक आइडेंटिटी नहीं बना लेते हैं इस्थानिय लोगों की पहचान अब देखो यह वहां की रियासत का मानना था अब आगे जो आकड़ी है वैं कैसे बदलेंगे कि यहाँ पर एक पार्टी बनती है नेशनल कॉन्फरेंस शेक अब्दुल्ला है ना तो हम देखेंगे कि नेशनल कॉन्फरेंस ये तीन बाते आप समझ गए आप नेशनल कॉन्फरेंस आएगी ठीक है नेशनल कॉन्फरेंस पार्टी और यहाँ पर शेक अब्दुल्ला के नेतरत्वें बनती है यह 1948 की बात है और इनका मेन मानना क्या था? महराजा से छुटकारा महराजा से बिसिकली इनको हटा देना है न? और देखो जो शेक अब्दुल्ला है इनका कॉंग्रेस के साथ संबन था कॉंग्रेस की अगर हम बात करें तो एक पार्टी के रूप में कहें विचारधारा के रूप में कहें तो जो शेक अब्दुल्ला थे कॉंग्रेस का एक प्रभाव था इन पर है न? तो देखो धर्म देर पेक्ष संग्ठन था कॉंग्रेस के साथ नैशनल कॉंफरेंस के संबन थे तो और ऐसे में अगर खुद सोचो कि महराजा अगर हट जाते शेक अब्दुल्ला आ जाते तो केंद्र और राज्य की बीच के जो संबन है केंद्रे में कॉंग्रेस थी केंड और राज्यकी बीच के संबन थोड़े से स्थाई और स्थिर रहेंगे नहीं रहेंगे है ना तो ये सारी जो चीजे है वो यहाँ पे चल रही थी ठीक है क्लियर है अच्छा हरी सिंग का देख लोगा कि इनका जो बिलाई है या इनो उन्हें बिलाई पत्र पर कैसे हस्ताक्षर किये अक्टूबर 1947 अक्टूबर 1947 में कि वल पाकिस्तान लिखे अपाक लिखने समझ में आ जाएगा ना पाकिस्तान ने अपने जो कभी लाए जो घुस पैठिये थे ठीक है ये गुस पैठिये कश्मीर में जब भेश दिये तब ऐसे में भारत के साथ विलाई हो गया ठीक है भारत में विलाई कश्मीर का बच्चो देखो मैं इंपोर्टेंट कीवर्ड लिख रही हूँ लेकिन अगर आपको लग रहा है कि आपको बाद में याद नहीं आएगे इन तीन वर्ट से तो आप चार शब्द लिख सकते हैं ठीक है आप चार शब्द लिख लिख लिजेगा कि पाकिस्ताने गुस बैठी कहा इनको भेजा है तो यहाँ पर इस तरीके से आप जो है चाहे तो परिग्राफ में लिख लिए वैसे परिग्राफ में लिखोगे तो बहुत जादा परिग्राफ में तो किताब में भी लिखा हुआ है important keyword से अगर लिख लोगे तो notes भी आपके इस दम crisp और छोटे बनेगे ताकि आप उसका quick revision कर सको देखो नोट्स का तो आपके लिए बेनिफिट तभी है जब आपका समय बच जाए वैसे तो नहीं तो आपको आपको आसानी से समझ में आ जाए तो जो चीज वहाँ पे 2000 शब्दों में लिखी है वो अगर हम 100 शब्दों में लिख रहे हैं तो यह जादा बैनिफिट है कि important चीज़े हमने निकाल ले और उसको अगर हम पढ़ेंगे तो हमें सारी चीज़े वैसे भी याद आ जाएंगी तो यहाँ पर क्या है कि अगर आपको फिर भी लग रहा है कि नहीं मुझे नहीं समझ में आएगा तो प्लीज एक line extra लिख ले तीन से 5 शब्द लिख लो शेक अबदुल्ला की जब सरकार 1948 में आती है विलै हो गया 47 में जब इनकी सरकार आती है तब भी कहीं नहीं कुछ ऐसे मुद्दे थे और कश्मीर की स्वायतता के लेकर जो मुद्दे हैं वै उटते रहे अब देखो पाकिस्तान ने क्या किया पाकिस्तान ने चुकि पाकिस आक्रमन ही कहेंगे ठीक है और यहां पर कश्मीर का कुछ ऐसा हिस्सा जिस पर पाकिस्तान ने कबजा कर लिया उसको आजाद कश्मीर कहा उसको कह कहा आजाद कश्मीर कहा और यहां पर आक्टूबर 1948 की ये बात है ठीक है तो जब 1948 में पाकिस्तान ने ऐसा किया तो भारत औ हम देखेंगे कि अब जो UN है UN का हस्तक शेफ हुआ सयोक्त रास्ट UN लिख लीजगा सयोक्त रास्ट का हस्तक शेफ हुआ और इसकी द्वारा एक जो प्रस्ताव है बहें लाया गया ताकि शांती स्थापित हो सके लेकिन आपको ऐसा लगता है कि आज भी शांती स्थापित हो पाई है तो अक्टूबर 1948 है ना तो शेक अब्दुल्ला हम देखेंगे कि UN का हस्तक शेप हुआ और जब 48 में शेक अब्दुल्ला की सरकार बनी थी भारत सरकार ने क्या किया अनुच्छे 370 में आस्थाई स्वायत अता आस्थाई स्वायत अता इस्थाई रूप से नहीं देगई जो 370 हटा हुआ है ना तो उसका सबसे पहला तो आठाने कादार यही था कि यह आस्थाई दे गई थी इस्थाई रूप से नहीं दे गई थी शेक मुहम्मद अब्दुल्ला 1905-1982 इनका जीवनकार जम्मु कश्मीर के नेता थे जम्मु कश्मीर की स्वायत थे और धर्म निर्पेख्षता के समर्थ थे क्योंकि उन्हें जिस नैशनल कॉन्फरेंस संगठन का नेता तो किया था धर्म निर्पेख्षता के आधार पर पाकिस्तान का विरूद किया और नेशनल कॉन्फरेंस की नेता थे भारत में विलाइक के बाद जम्मु कश्मीर के प्रधान मंत्री बने देखो यहां पर ऑफिशली जो है प्रधान मंत्री शब्द जो है 1947 में यूज किया जा रहा है ठीक है 65 के बाद मुख्यमंत्री शब्द यूज किया जाएगा और भारत सरकार ने बच्चों इनकी बर्खास्तगी कर दी थी और इनने जेल में डाल दिया था और यह समय था 53 से लेके 64 तक और इंद्रा गानी के साथ जब समझौता हुआ था उसके बाद फिर यह राज के मुख्यमंत्री पत पर आरूर हुए था यह 74 की बात होगी 65 से प्रधान मंत्री मुख्यमंत्री हो गया समझे इस बात को चलिए देखो अब हम थोड़ी सी बात जो वे बाहरी और आंत्र जगडों की बात करेंगे ठीक है ज़र इस कुश्चन को देखो मैंने आपसे यूएन की बात की सयोगत रास के 1948 के प्रस्ताव में कौन सी बाते शामिल थी जब पाकिस्तान ने नियद्दन कर लिया एक हिस्से पर उसके बाद यूएन ने हस्तक्षेप किया और अपने प्रस्ताव में तीन बातों को रखा पहली बात रखी पहली मांग रखी कि पाकिस्तान वे अपने नागरिक जो है जो भेजे थे वह वापस बुला ले ठीके ये कहा गए कि भारत जो वे धिरे धिरे अपनी फॉस को कम करे ताकि वहां की कानून ववस्ता राजिक अनुसार बहाल की जा सके जादा तर लेकिन आप फिर भी देखोगे कि भारतिय सेना और सारे चीज़े जो है शुर्वात से ही जादा नियंतर डाओ रास्टपती साशन उस पे कई बार लगा जिससे वहां की लोगों के बीच में असंतोश बहुत जादा रहा आर्टिकल 370 को जब रिमूव किया गया था हटाया गया था तब भी वहां पर आप देखेंगे इंटरनेट शट डाउन बहुत जादा इंटरनेट की जो सेवाई है वह रोकी गई थी और इसको लेकर जो डेमोक्राची इंडेक्स है जो एक हब कहेंगे प्रेस फ्रीडम इं सके कि आखिर वहां के जो लोग है वह क्या चाहते है ठीके लेकिन याद रखना कि जैसे ये सारे चीज़ें चल रही थी इस प्रस्ताओं पर कोई प्रागति नहीं हुई थी नहीं हुई थी क्योंकि नाइटिल 48 आ गया शेक अब्दुल्ला की सरकार बन गई केंडरी के साथ उनका समझाता हो गया 370 के अंतरगत एक स्वायत था आस था रूप से दे दी गई बुद्धशाथ हो गया तो यहां पर तीनों कथन इसमें सही है क्लियर हो गया तो आगे जो बात करनी है हमें वो क्या करनी है आंत्रिक और बाहरी मामले जादा इसको नहीं खीचेंगे बच करेंगे आंत्रिक वाब बाहरी जगडे तो यहां पर ना केवल कश्मीर का जो एक मामला था विवाद था वो पाकिस्तान के साथ ता बलकि अंद्रूनी कुछ-कुछ ऐसे जगडे भी थे जो मुद्दे थे वह काफी उट रहे थे तो यहां पर पहले तो हम देखें कि पाकि पाकिस्तान दावा कर रहा थे क्योंकि यहां की अबादी मुस्लिम थी है ना तो पाकिस्तान द्वारा इस पर दावा किया जा रहा था और जिस शेत्र पर नियंतर्ण किया उसे क्या कहा आजाद कश्मीर कहा उसे आजाद कश्मीर कहा ठीक है पहली बात हो गई दूसरा हम द देखेंगे कि भारत ने संगवाद के साथ साथ हमने इसके पहले आर्टीकल 370 और 371 पढ़ा हुआ है एक बार फिर से आप इसको पढ़ लेंगे आर्टीकल 370 और 371 है ना तो 370 में जम्मू कश्मीर को विशेश राज का दर्जा और 371 में कुछ और राज जो है उन्हें विश दर्जा कुछ विशेश रियायतें हैं तो देख цен जम्मो कश्मीर को बैबारते को पूरी तरीके से एकिवर्ट इन्टीック्रैटर को prayer जम्मू कश्म कश्मीर को नहीं होने देता था और इसले 확 Pick Access के लोग वार सारे सबको यहीं लगता दर्ण कि जम्मू कश्मीर जो भारत के ह मानना था आंतर जगड़े की भी हम बात करेंगे यहां के लोगों का मानना था तीन बिसिकली अगर हम स्वायतता की बात करेंगे तो जो कश्मीरी लोग है इनकी तीन बिसिकली मुद्दे थे ठीक है कश्मीरी जो लोग है इनकी तीन मांगे थी इन्होंने कहा कि जन्मत संग्र जो है हुआ नहीं है इसको कराया जाएग इसकी माझ उठी दूसरी माझ कि स्वायत्ता जो दी गई है तो परियाप्त स्वायत्ता दी जाएग और ये स्बास lavor बाकी हिस्सों की तरह लोकतंत्र नहीं है ये वहां पर एक मुद्दा था कि जम्मू कश्मीर में नहीं है जम्मू कश्मीर में बाकी जो जगा है उसकी तरह जैसे लोकतंत्र जो है वह लाया जाए ठीक है ये आंत्रिक वह बहागरी जगड़ी अब देखो 1948 के बाद राज़ने थी कैसे चली मतलब जब शेक अब्दुल्ला की सरकार आ गए थी 1948 से राज़नेती 1948 से जो राज़नेती है वह कैसे चली इसको समझते है तो यहाँ पर जो शेक अब्दुल्ला थे PM ही बने थे याद रहना है याद रहने है इस बात को शेक अब्दुल्ला क्योंकि पहले PM कहा जाता था जब मुकि पमश्मीर गायन है है ना तो शेख अब्दुल्ला की जब सरकार आई तो इन्होंने क्या किया बच्चो भूमी सुधार जैसे नेतियों को लागोगीना people की काफि warranty इससे लाब हुआ जन्समर्थन जो है इनके साथ आगया ठीके जल्एक जिसा अब्दुलला का जल्दी ही था वै कश्मीर के दरजे को लेकर ही था कि जादा स्वायतता जो है वह दी जाए ठीक है 1953 से लेके 1974 तक 1953 से लेके 1974 तक कॉंग्रेस की जो नीतियां थी उसका प्रभाव जम्मू कश्मीर पर अच्छा खासा था कॉंग्रेस की नीतियों का प्रभाव था लोग विरोध भी करते थे इसका कि नहीं स्वायततदा दो हम अपने इसाब से चलाएंगे 1965 में 1965 में जम्मू कश्मीर का जो संविधान था लग संविधान था इसका विशी शिदर जे के कारण संविधान में परिवर्तन हुआ और इस परिवर्तन के कारण जो पी एम कहा जाता था वो अब सी एम हो गया है ना जो पी एम थे वो अब सी एम हो गया पहले मौहमद सादिक बने 1974 की बात हम करेंगे 1974 में इंद्रा गांधी जी के समर्थन समझोते से शेख अब्दुल्ला की सरकार एक बार फिर आ गई पी एम को अब सी एम याद रहेगा ये बात के समर्थन से शेख अब्दुल्ला की सरकार अब फिर आ गई थी थोड़े से घटना क्रम है ठीक है जरूरी तो नहीं बताना लेकिन फिर भी पढ़ लो एक बार शेख अब्दुल्ला की सरकार आ गई देखो 1977 में फिर से चुनाव होए इसके बाद के घटना क्रम देख लो 1974 हो गया ठीक है 1974 के बाद से 1977 में जम्मो कश्मीर में फिर से चुनाव होए ठीक है और इसमें शेख अब्दुल्ला को फिर से बहुमत मिल गया 1982 में शेख अब्दुल्ला की मृत्य हो गई और इसके बाद इनकी जो पुत्र थे फारुख अब्दुल्ला फारुख अब्दुल्ला ठीक है ये जो है वह सरकार में आ गए लेकिन हम देखेंगे किस तरीके से इन से जब समर्थल खीचा गया तो यहाँ से इनकी सरकार जो है वह हट गई लेकिन जब नेक्स चुनाव हुए वह फिर से अब जीत गए थे तो नेक्स हम देखेंगे अब सशस्त्र विद्रो कैसे हुआ ये तो आंत्रिक जगड़े हो गए आंत्रिक जगड़े चाहे कश्मेरियत का जगड़ा हो या आर्टिकल 370 हो या बाकी भारत की तर सशस्त्र विद्रो और उसके बाद के घटना क्रम हम देखते हैं सशस्त्र विद्रो और उसके बाद पताया हुआ है अब देखो सशस्त्र विद्रो कैसे शुरू होगा यहां पर कि 1987 में विधान सभा के यहां पर चुनाव हुए 77 में हुए थे हैं ना 77 और यहां पर अब हम 1987 की बात कर रहे हैं 1987 में विधान सभा के चुनाव हुए और अब यहां पर जो सरकार बनती है यहां पर जो सरकार बनी वे नैशनल कॉन्फरेंस और कॉंग्रेस के गटबंधन की सरकार बनती है फारूक अब्दुला यहां पर अब और जो चुनाव हुए है उसमें बहुत इक गरबड़ी हुई है ठीक है और कहीं न कहीं केंदर का हस्तक्षिप इसमें गलत तरीके से देखा जा रहा था और अब देखो जब लोगों के अंदर आक्रोश बढ़ता रहा तो 1989 से यहां पर उग्रवादी आंदोलन जो है वैं अलगावबाद और कश्मीर को एक प्रथक रास्ट बनाने की जो माग है वैं शुरू हो जाती है ठीक है क्लियर है क्लियर है इतना ठीक है चलो अब देखो यहां पर इसके बाद चुनाव होते हैं 1996 में अगले चुनाव जो हुए 1996 में हुए ठीक है यह कुछ घटना क्रम है अब आगे देखो सशस्त्र विद्रो हो गया अब आगे हम 2002 के बाद की राजनिती की बात करेंगे 2002 और इसके आगे 2002 ठीक है हमने देखा कि गटबंधन के बाद जो मुफ्ति मुहम्मद थे यह तीन वर्ष के लिए सरकार के मुखिया रहे लेकिन उसके बाद जो गुलाम पूरा नहीं करपाए आपको कॉमेंट करके बताना है कि अब तक जम्मु कशिमीर में कितने बार रासपती साशन लग चुका है और भारत में ऐसा कौन सा राज है इसा कौन सा स्टेट है जिसमें सबसे जादा रासपती आफ्याशन जो में लगा घया किस आर्टिकल के अनु अब देखो 2014 में नेक्स चुनाव जो है 2009 के बाद कम हुए 2014 में हुए और हम देखेंगे कि अब यहाँ पर मुफ्ती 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 बनती है लेकिन आगे देखो यह हम कहा तक आगे बचो 2016 से आगे 19 सिंतलम भी यात्रती थोड़ी सी है ना 2016 तक आगे अब 2019 में जम्मू कश्मीर रिया ओगनाईजिशन अगर आपने बिल और जो एक्ट बन चुका उसकी अगर हम बात रहे किस डेट को यह पास हुआ था बताना ज़रा किस डेट को यह जो बिल था वह एक्ट में कनवर्ट हो गया 370 को कहा जाता था कि 370 को हटा नहीं सकते नहीं तो जाने कितरी आतंकवादी हटाई होंगी कितना कठिन काम था लेकिन 370 अराम से हट भी गया सारे चीज़े ठीक से मैनेज भी हो गई तो 370 का जो स्पैशल स्टेटस जम्मो कश्मीर को दिया गया वो हटा लिया गया वापस दे लिया गया ठीके 5 अगस्त 2019 को जम्मो कश्मीर पुनरगठन अधेनियम 2019 के द्वारा अब यह जो 370 अनुच्छे था इसको समाप्त किया विशेश राज्य का दरजा खतम कर दिया और जम्मो कश्मीर जो एक विशेश राजी था अब उसको दो केंद्र में डिवाइट कर दिया गया दो केंद्र साशित पैदेश बना दिये गए जम्मो कश्मीर और लग्दाग क्लियर है देखो आपको यह थोड़ा सा टफ लग सकता है कौन आया कब आया बहुत इंटरस् का पुनरगठन अदीनियम 2019 के संबंद में निम्निपर विचार कीजिए थी स्टेट्वेंट है पहला कथर आपसे कहता है कि विधान सभा के साथ जम्मू कश्मीर और केंद्र साशित प्रदेश और लग्दाग केंद्र साशित प्रदेश होगा है तो दोनों में क्या विधा साशित किया जाएगा हम देखते हैं कि जो यूटी इस पर सीधा कंट्रोल रास्पती का होता है एक नियंतर डखने के लिए है ना एक इंटिग्रेशन एक एकता के लिए क्योंकि यूटी का बहुत हमारे लिए सामड़े को महत्व होता है ऐसे में रास्पती या तो डारेक् साशन करेंगे फिर सो थर्ड है कि जम्मू और कश्मीर केंड़ चासित पैदेश और लेह के लिए अलग-अलग विधान सभा का प्राथान है अच्छा यह दोनों आपको एक ही जैसे लग रहे होंगे देखो यहाँ पर जो सेकंड स्टेटमेंट है कोई एक कथन सही है मैं आ जो लद्धाक में विधान सभा नहीं है और जो जम्मू कश्मीर हाइ कोट है ठीक है लद्धाक के लिए जो रेडिक्शन ए理ा लद्धाक के लिए अधिकारिता जो शेत्र वे जम्मू कश्मीर ही माला जाएगा है अब देखो कौन साशन करेगा तो रासपती के द्वारा प्रसाशित होंगे कश्मीर में लेटिनेंट गवर्नर होगा लद्दाक में सीधा रासपती के द्वारा जो है हम देखेंगे कि लेटिनेंट गवर्नर नामा के प्रसाशक की न्युक्ति की जाएगी लद्दाक में ठ पहले जम्मू कश्मीर की विधान सभा का कारेकाल 6 वर्ष हुआ करता था, बाद में इसको 5 वर्ष कर दिया, ठीक है, तो जो मंत्री परिशत होगी, उसकी संख्या 10 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, ठीक है, विधान सभा की कुल संख्या के 10 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी चलिए और उच्छन्यालाई की हम बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर और लद्दाक का बेसिकली साज़ा उच्छन्यालाई है जो की जम्मू कश्मीर में होगा चलिए अच्छा विधान परिशत भी थी पहले जम्मू कश्मीर में विधान परिशत ठीकर जब हम Bicameral System के बात करते हैं दूई सदिनी विधाईका की बात करते हैं जैसे केनर में राज्य सभा और लोक्सभा है वैसे ही राज्यों में विधान सभा और विधान परिशद जम्मू कश्मीर में विधान परिशद हुआ करती थी यह न तो विधान परिशत को भंग कर दिया गया और केवल विधान सभा जो की जम्मो कश्मीर में थे और जैसे विधान परिशत भंग हुई जो भी उसमें लंबित बिल थे वो सभी लैप्स हो गए हतम हो गए क्लियर हो गया जम्मू कश्मीर समझ गए जम्मू कश्मीर समझ गए बच्चों आगे चले चल्दी से बता दो 370 समस्या की जड़े बाहरी और आंत्रे जगड़े 48 की राजनिती सशत्र विद्यो 2002 और 2019 ठीक है माराजा हरी सिंग शेक अब्दुल्ला मौंबस साइद पारुक अब्दुल्ला मुफ्ति मौंमद उमर अब्दुल्ला मैभुगा मुफ्ति और अब 2019 ठीक है वर्तमान में सी एम और कौन है बताईए जड़ा अब हम चलते हैं नेक्स्ट डवे डांदुलन पर ये तो ह 1973 इनका जीवन काल ठीक है और ये देखो पेरियार के नाम से प्रसिद्ध थे जाती विरोधी आंदुलन अगर आप देखेंगे कई आंदुलन इस तरीके से आप पढ़ेंगे उसमें रामस्वामी नायकर का जो नाम है मैं बहुत आगे आता है कॉंग्रेस कारे करता थे आत् गत्युकिया जस्टिस पार्टी के कारे करता थे देविड कशकम जो आप बाद में DMK और ADMK की रूप में विभाजन हो जाता है DM के ADM के सुनते है न वो यही है देविट कशगम है न इसकी स्थापना इनों नहीं की थी रामास्वामी जो नायकर है ठीक है जो कि पेरियार के नामा से पेरियार के नाम से जानते है अब इनों ने देखो उत्तर भारतिये और हिंदी का विरोत किया था मतलब इनों ने ये कहा था कि दक्षिन की जो संस्कृती है आप जेखेंगे आपकी North-South के difference जो culture है वे जादा बहुत difference आपको देखेगा आज भी आप बच्चो South की movies देख लीजे आपको उसमें culture दिखाए देगा Indian culture और सारी चीज़े आपको थोड़ा सा वे जादा ठीक ठाक उसका subject रहता वहीं आप Bollywood और North की movies देख लीजे किस तरह के उनके subject रहते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि culture को लेकर एक बड़ा difference था और री रामस्वामी जो नायकर अगर पेर्यार की बात करें इनका ये मानना था कि उत्तर की जो culture है वह हम पर ना थोपा जाए नहीं उत्तर का विकास जो है वो हम पर थोपा जाए ठीक है तो यहाँ पर इनों ने उत्तर भारती वर्चस्व का विरोथ किया उत्तर भारती जाए दक्षिन दिन घटता जाए और इसमें बेसिकली इनों ने ये बताया था कि किस तरीके से जो है वो उत्तर का तो विकास हो रहा है पर दक्षिन का विकास नहीं हो रहा है और साथी साथ भारती राशनीती में ये आंदोलन शेत्रियता वादी भावनाओं का सरप्रतम और सबसे प्रवल एक अभी व्यक्ती थी है ना कि इनों ने ये कहा था कि जो उत्तर है सबसे पहले तो ये जालो द्रविड आंदोलन दक्षिन में दक्षिन भारती जो राजे हैं उसमें जो आंदोलन हुए शुरवात में सभी राजे शामिल थे बाद में धिर धिर बाकी जो राजे उनकी राजनीते अलग हो गई वह दूसरे तरीके से चलने लगे लेकिन तमिल लाडू में अब भी तमिल लाडू में जो ये दविड आंदोलन थे वह बहुत ज़ादा प्रभल रहा लास तक ठीके तो देखेंगे हमके एक स्वातंतर दविड रास्ट बनाने की तक मांग होने लगी थी दक्षिन में स्वातंतर द्राविट रास्ट बनाने की मांग तक होने लगी थी और उसके बाद कभी हम देखेंगे कि यह हिंसक नहीं हुआ यह आदोलन ठीके और यहां पर सारजनिक वहस चुराव मंच का इस्तमाल किया तमिल समा सुधारक थी इवी रामसवामी नायर कर जो की पेरियार के नाम से जाने जाते थे इन्होंने किया और एक संगठन ता बच्चो द्राविड कशगम है ना द्राविड कशगम का सूत्रपात इन्होंने किया ब्राम्हन वच्छस्व का विरोध किया राजनेतिक आर्थिक सांस्कृतिक प्रभुत्व को इन्होंने नकारा ठीके उत्तर भारत के राजनेतिक, आर्थिक और संस्कृतिक प्रभुत्व कुनगारा जो शेत्रिय गौरव था, जो वहां की संस्कृति, जो कल्चर था उसको बढ़ावा दिया, ठीके? लेकिन बाकी दक्षिन भारतियों में जो राजे थे समर्था नहीं मिला, उसके बाद तमिलाडू के आसपास के जो शेत्र है वहां पर ये सिमट कर रह गया, ख्लियर, वहां पर ये सिमट कर रह गया, चलो, आगे देखो, तो दविड कशगम पार्टी है न किसने स्थापना के ये रामस्वामी नायर कर और यहां पर जो आप ये DM के सुनते है द्रवेट मुनित्रा कशगम बाद में हम देखेंगे कि ये जो है DM के इससे भी तूट हो जाती और ये दो भागों में बढ़ जाता है एक DM के और दूसरा जो है वह ADM के ठीके अन्ना द्रवेट मुनित्रा कशगम ठीके तो यहां पर आप देखेंगे कि ये जो दो पार्टिया है ये एक ही पार्टि थी बाद में अलग-अलग हो गई अच्छा देखो इसके कुछ दो तीन पॉइंस जो है वह लिख लीजी आप जैसे कि इन्होंने हिंदी को राज भाषा बनाने का जो विरोध है वह किया था दो-तीन मांगे थी एक तो रेलवे स्टेशन था जिसका की नाम चेंज करके क्या कर दिया था कल्लाकुडी नाम था उसका नाम कर दिया था डालमिया पुरम है न वो निरस्त किया और जो पुराना नाम था वह किया तो इनकी कुछ मांगे थी जिसमें से पहली मांग ये थी कि जो मूल नाम है जगहों के जो जिस भाषा में स्थानी जगह स्थानी भाषा है उसी तरह रखा जाए उसका हिंदी में कोई भी नाम चेंज जो है वहना किया जाए दूसरा ये था बच्चो इसकी इनकी मांग ये थी कि स्कूली पार्ठिक्रम में जो तमिल संस्कृती है तविट कशगम पार्टी की अगर हम बात करें ठीके बाद में इनकी जो मांग थी एक तो मूल नाम बने रहे ये मांग थी एक इकजामपल में वही लिख लीजेगा दूसरा ये है कि जो स्कूली पार्ठिक्रम थे स्कूली पार्ठिक्रम इसमें तमिल कल्चर को बढ़ावा दिया जाए हिंदी ना सिखाई जाए तमिल संस्क्रती को बढ़ावा दिया जाए आप देखेगे कि बॉलिवुट की हीरो हीरो भले ही आप देखेंगे कि पड़े लिखे हो ना हो लेकिन वो इंगलिश बड़े ध आप देखो कल्चर वाली बात है तो सिनेमा क्या है सिनेमा अगर हम देखें कि आपने एक हिद्धी हो यह इंग्लिश हो 10th 11th के आसपस अगर आपने ऐसे लिखा हो 10th में स्पेशली तो देखा होगा कि जो कल्चर जो साहित है हमारे समाज का आइना होता है एक दरपन होता है तो देखो जो नहीं पर नौर्ट और साउथ के कल्चर में और भीखेंवे आपको एकशाद देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर देखो कि तमिल संस्क्रिती के एतिहास को जादा महत्वी दिया और यहाँ पर एक मांग जो ये भी रखी गई थी कि हिंदी विरूधी 1965 में 1965 ये वही समय है जब इंग्लिश को खतम किया जाना था और हिंदी को आगे किया जाना था तब ऐसे में बहुत ज़ादा इसका विरूध किया और 1965 में हिंदी को रास्ट भाशा नहीं है बच्चो राज भाशा द्यान रखना ओफिशिल लेंग्वेश राज भाशा राज भाशा बनाने का विरूध किया राज भाशा बनाने का विरूध किया ठीक है आप साउथ में जाके हिंदी को जादा प्रमोट नहीं कर सकते सरकार की दुआरा बेंग्लोर या फर आप देखें किसी स्टेशन पर हिंदी में पोस्टर लगवाए गये थे और ऐसे में वहां की दस्ट्री कौन जातिवाद विरोधी के खिलाफ और इसके अलावा हिंदी का आपको याद अठना है ठीके और जो उत्तर का वर्चस्व है उसके खिलाफ थे उत्तर का वर्चस्व के खिलाब थे बाकि ये भी लगता था कि जितना उत्तर भारत का विकास हुआ है उतना दक्षित भारत का विकास नहीं हुआ है यह भी इने लगता था ठेक है चलिए आगे चलते हैं और next अब हम बात करेंगे पंजाब की next जम्मू कश्मीर हो गया द्रविद हो गया द्रविद की बहुत ज़दा जानकारी नहीं दी गई यहां की जो सामाजिक गुनावर्थ है विभाजन की समय पहली बार ही बदली थी और बात के कुछ हिस्सों से हर्याडा और हिमाचल प्रदिश नामक जो राजे जो आप हर्याड और हिमाचल प्रदिश देखते हैं वो कभी एक पंजाब प्रांत का ही हिस्सा हुआ करते थे लेकिन बात में इसको अलग किया गया पंजाब की सामाजिक संडचना इससे भी बदल गई एक तो विभाजन के समय बदली थी जब पार्टिशन हुआ था दूसरी बार तब बद और सिखों की राजनितिक शाखा 1920 के दशक में अकाली दल की इसमें बड़ी भूमिका होगी उसको हम पड़ेंगे अकाली दल का गठन हुआ और अकाली दल ने क्या किया पंजाबी सूबा का गठन किया जो पंजाबी भाशी थे वो इस सूबे में बहु संख्यक हो गया तो तो मतलब जादाते हैं जो पंजाबी भाशी लोगते वो एक साथ हो गया जादाते हैं जिसमें जो सिख हैं वो बहु संख्यक हो गया तो दिखो कही न कहीं पंजाब की अगर हम राजनितिक संख्यक लग सकती है अकाली दल का एक बड़ा प्रभाव रहा एक राजनितिक हैं जिसने समय समय पाइब पंजाब की स्वायत था और बाकी सारी मांगे उठाए ठीक है चलो तो आब हम इसमें तीन बातों को समझना है कि एक तो राजनितिक संदर भिया का क्या था दूसरा हिंसा का चक्र हिंसा की चक्र में हम बात करेंगे किस तरीके से ओग्रवादी जो एक अंदोलन वहाँ पर चलाया गया अलगावाद चलाया गया अलग रास्ट की मांग एक तरीके से की जाने लगी कैसे उन लोग ने जो गोल्डन टैंपल है उसको एक हत्यारवंद किले के रूप में रख लिया भारती सरकार के द्वारा ब्लू स्टार ऑपरेशन ठीक है ब अबिस सर जो उनका स्वन मंदिर था वो हताहत हो गया था इस ऑपरेशन ब्लू स्टार के कारण तो एक सिख जो हम कह सकते जो भावनाएं थी जो सेंटिमेंट्स थे वो आहत हो गए थे ठीक है शान्ती के और कैसे बढ़े तो राजीव गानी लोगोवाल समझोता की बात करे यह पूरा राजनितिक संदर्व था क्लिया रहे चलिए तो यहां पर हम कुछ कुछ आपको यह पॉइंट्स देखने को मिलेंगे अकाली दन जो 1920 के दशक में जिसका गठन हुआ पंजाबी सूबा पंजाबी सूबा में क्या है जो सिख थे वह बहुत संख हो गये थे तो 1967 और 1977 में अकाली दल की जो सरकार है विबनी कॉंग्रिस में आपने नरम पंति और गरम पंति सुने थे ना ठीक वैसे ही अकाली दल में भी नरम पंति थे जो सामानी रूप से उतनी वैसी हिंसा और सारी चीजों का अस्तमाल नहीं कर रहे थे असानी से जो साशन सरकार है चला है ना सिक वर्चस्व बहु संख हो जाना ये भी उनकी दिमांड में था पंजाबी भाषा का वर्चस्व जो है वह उनकी दिमांड में था लेकिन अब उसमें जो हम कह सकते जो चरम पंथी ते एकदम पंद्र ऑपरेशन ब्लू स्टार पीए मिंद्रा गांधी की हत्या सिक समधाय के परती हिंसा 1984 जो सिक दंगे थे 2005 में पीए मन मोहन सिंग जो थे हमारे उन्होंने माफी मांगी थी 1984 में 1984 की सिक दंगों के बाद ठीक है चलो तो उसकी भी हम बात करेंगे उन्होंने हाँ 11 अगस सब जोता की बात करेंगे तो यह 4-5 पॉइंट्स हम देखेंगे इसी क्रम से हमें पढ़ना है ठीक है फ्लियर है चलो तो शुरू करेंगे और करंट अफेर में याद रख लेना करंट अफेर में भी खालिस्थान आंदोलन जो है वो उसकी मांग फिर से उठी सरकार ने क्या कदम उठाए क्या इसके उपाई हो सकते थे यह आपके लिए मेंस का है ठीक है यह आप करेंगे बच्चों कि क्या खालिए देखो भूमी भूमी का वर्तमान विवाद क्या है क्यों है आप मेंस के लिए आंसर राइटिंग करेंगे वर्तमान विवाद क्या और क्यों दो शब्दों को हमेशा ढूने क्या और क्यों ठीक है और इसका एक समाधान क्या हो सकता है तो समिधान के दाएरे में रहकर आपको समाध और संप्रमु सिख राजर के लिए लड़ रहा है बारत और पाकिस्तान दोलों तो कुछ ऐसे पाकिस्तान में भी हिससे हैं खालिस्तान की चलिए तो पहले हम पढ़ते हैं 1920 से शुरू करेंगे राजनेतिक संदर चरा है राजनेतिक संदर्व थोड़ी सी यहां की राजनेति समझ ले 1920 ने 1920 ने 1920 का केवल एक पॉइंट आकाली दल वाला अब यहां पर देखो बच्चों शुरुबात होगी वही आकाली दल से शुरू कर लो 1920 में आकाली दल का जो गठन है वै किया गया और अकाली दल के द्वारा पंजाबी सुबा जो पंजाबी सुबा है इसका गठन किया गया और पंजाबी सुबा में बेसिकली जो सिख है वो सब एक साथ आ गए सिख आबादी जो है वह बहु संख्यक हो गई सिख आबादी जो है वह बहु संख्यक हो गई अकाली दल की बात करेंगे तो 1967 और 1977 में पंजाब में इनकी सरकार बनी ठीक है अकेले नहीं बना पाई जब बाद में तो कुछ गटबंधन भी हुआ आप देखो पंजाबी सुबा जो है बचो इसकी इस्तिती जो है जादा मजबूत नहीं थी उसके कुछ कारण थे उसके कारण ये थे पंजाबी सुबा ठीक है इसकी जो संकल्पना थी इस्तिती जो थी वह थोड़ी कमजोर थी डावा डोल थी अब ये डावा डोल क्यों थी इसके दो-तीन कारण थे पहला कारण ये था कि ये जो स्विक्रती है ना वो पूरी जगा नहीं होती देखो sometimes क्या होता है कि कितने लोग जो है एक्स्ट्रीम लेवल पर जाके सोच पाते हैं कि नहीं तो यहाँ पर देखो अकाली दल ने जो बाद में अकाली दल ने जो इस सरकार बनाई तो सबसे पहली बात तो थी कि सरकार ने जो पंजाब की सरकार जो राज सरकार थी केंद सरकार ने इसको बारबार बरखास्त किया और जब बरखास्त किया तो एक प्रॉब्लम ये थी दू हिंदू के भी समर्था नहीं था और यहां पर हिंदू सिख जो हिंदू थे हिंदू पंजाबी थे उनकी भी संख्या ठीक ठाक थी और तीसरी बात यह थी कि जो सिख समुदाय है न वह भी बाकी धर्मों की तरह जाती और वर्ग में बटा हुआ था तो इनकी आपसी जो एकता है उसमें भी जरा समस्या थी और ऐसे में हम कहें कि अकाली दल जो कटवंधन से सरकार इसने बनाई उसकी इस्तिती बहुत मजबूत नहीं रह सकी अब आगे हम देखेंगे बच्चों कि 1970 का दशक 1970 का दशक और पंजाब के शेत्र में स्वायतिता की जो मांग है स्वायतिता की मांग बहुत जोर से उठी इस समय है ना 1900 और यह सा रही था कि कोई सारा पंजाब या फिर सारा काली दल इस चीज़ को बोल रहा है बलकि कुछ एक ऐसा तबका था एक ग्रुप था जो कि बहुत ज़ादा इस चीज़ को बोल रहा था कि नहीं हमें अलग से एक प्रांथ एक अलग ही स्वायतता की जो बात है वह हो रही थी अब 1973 में आनंदपुर में एक सम्मेलन हुआ जिसे की आनंदपुर साहब प्रस्ताव कहा जाता है 1973 1973 आनंदपुर आनंदपुर साहब प्रस्ताव इसमें दो तीन बातें इंपॉर्टेंट रूप से रखी गई एक तो देखो छेत्रिय स्वायतता की बात की गई कहा गया कि केंद और राज्य के जो संबंध है इनको फिट से री डिफाइन किया जाए केंद राज्य संबंध को पुनर परभाशत किया जाए और सिख वर्चस्व की बात की गई बच्चों 1980 में जो अकाली दल की सरकार थे उसको बरखास्त किया गया 1973 तक आ गए 1980 तक चलो अब देखो इसमें जो इतनी सारी information से वह आप कुछ ऐसे याद कर सकते कि कुछ घटनाओं को याद कर लिए कुछ वर्षों को याद कर लिए वहां से चीजों का जो घटना करम है वह समझ दे 1980 में क्या हुआ था कि जो अकाली दल है अकाली दल की सरकार को बरखास्त कर दिया गया ठीक है 1980 में अकाली दल की जो सरकार है इसको बरखास्त किया और इसके बाद हम देखेंगे कि जो कुछ चरम पंथी थे इन्होंने किसकी मांग की खालिस्तान की इन्होंने खालिस्तान की मांग की याद रखना सबसे लास्ट में है खालिस्तान वाला पॉइंट है इन्होंने क्या किया चरम पंथी उन्होंने खालिस्तान की मांग की तो यह यहां का राजुतिक संदर था अब हिंसा का चक्र हम थोड़ा सा देख ले हिंसा का चक्र कैसे शुरू हुआ देखो जब सत्ता जो है नरम पंथी अकाली दल नरम पंथी अकालियों मतलब जो थोड़ा सा ठीक तरीकी से सोचते थे नरम पंथी थे जिनके नेतिया उतनी स्ट्रॉंग उतनी अगेस नहीं थी केंदि सरकार के सो नरम पंथी अकालियों के हाँ से जब सत्ता और शक्ति जो है इसका ट्रांसफर हुआ किसको चरम पंथीयों को तब इन्होंने क्या किया साशस्त्र विद्रोह किया साशस्त्र विद्रोह और अलग रास्ट और जो खालिस्तान है इसकी इमांग को बहुत तेश कर लिया स्वन्ड मंदिर गोल्डन टेम्पल इन चरमपंदियों ने क्या किया इसको एक हत्यार बंद किले के रूप में उग्रवादियों ने इंद्रागादी सरकार ने ने उग्रवादियों की संग्या दे दी और उग्रवादियों ने एक हत्यार किले बंद के रूप में तब्दील क्या अब ऐसे में आती है इंद्रा गांधी और इंद्रा गांधी ने कहा कि ए रुग्रवादियों से आजादी और पंजादी दिखो अगर इंद्रा गांधी operation blue star नहीं करती और इतना strong decision नहीं लेती माना जाता है कि पंजाब में अगर शान्ती हुई थी और हिंसा और यह सारी चीज़ें अगर इस पर एक स्टे सा लग गया थो उसके पीचे कारण था इतनी strong कारवाही operation blue star इंद्रा जी ने क्या किया कि यहां पर send कारवाई के नादेश दे दिये send कारवाई और यह जो send कारवाई थी इसको नाम क्या दिया operation blue star operation blue star और इसके अंतरगर्थ अब जो सैना है वैं स्वन्न मंदिर में ठीक है golden temple में जो है वैं गई और यहां पर उग्रवादियों को यहां से आजाद करा गया उग्रवादियों को यहां से भगाया गया मार के ठीक है अब आगे देखो 31st October इंद्रा गांधी शोट एट आप देखेंगे कि यहां पर the times of India जो है उसका news है जिसमें कि 31st October 1984 1984 को इंद्रा जी की गोली मार का हत्या इनके ही bodyguard ने कर दी थी और यह जो इनके अंगरक्षक bodyguard थे यह सिक्स अप्रदाय से थे यह जो इनके अंगरक्षक bodyguard थे और बैसिकली इनके जो sentiment वे इसलिए इतने जादा हट हो गए थे क्योंकि स्वर्ण मंदिर जो कि इनका तीर्थ स्थान था सिखों का तीर्थ स्थान था उस पर 1984 में ही इसके बाद से ही बहुत जादा हम देखेंगे सिक्स समदाय के विर्द जो है वह हिंसा हुई ठीक है और पिम ने 2005 में हम देखेंगे कि यहाँ पर मन मोहन सिंग जी जब पिम बने थे 2005 में तब उन्होंने एक जो माफी है वह मांगी थी ठीक है 2005 में इन्होंने माफी मागी थी सिख समुधाय से ही नहीं बलके पूरे भारत रास्ट से माफी मागने में मुझे कोई संकोष नहीं क्योंकि 1984 में जो कुछ हुआ वे रास्ट की अबधारना और सम्विधान के लिखे का नकार था अब सम्विधान में ऐसा नहीं लिखा है ना तो सम्विधान को एक तरीके से इस चीज़ में नहीं माना तो यहाँ पर यह आपको याद रखना है कि 2005 में ठीक है आप इस स्टेटमेंट का यूज में सांसराइटे में कर सकते हो अब पंजाब में शांती कैसी हुई तो यहाँ पर आपको एक तरफ संत हर्चन से लोंगोवाल और दूसरे तरफ आपको राजीव गादी इंद्रा गादी जी की हैतिया के बाद राजीव गादी जो है उनको next PM बनाया गया अगले जैसे ही चुना हुए एक साल के बाद और उसके बाद हम देखेंगे कि राजीव गादी PM के तोर पर आए 84 से 89 की बीच भारत के PM रहे इंद्रा गादी की पुत्र थे और 1980 के बाद की राजनीती में सक्री हुए देखो जब इंद्रा गादी का समय था हमने पढ़ा था लास्ट में कि एक उसमें कमी ये निकाली जाती कि राजीव गादी जो की इंद्रा गादी की पुत्र थे उनका अनाविश्यक राजनीती में हस्तक शेप था ठीक है सो ये 1980 के बाद के राजीती में सक्री हुए पंजाब के आतंकवादियों और मीजो विद्रोई देखो आगे हम जब पुर्वत्तर की बात करेंगे तब राजीव गांदी एक मीजो विद्रोईयों के साथ भी समझोता करेंगे सो मीजो विद्रोईयों और असम के चातर संग से समझोता करेंगे खुली अर्थववस्था कंप्यूटर प्राध्यूगी की हिमायती थे सहिली तमिल समस्या को सुलजाने के लिए भारतिय शांती सैना को श्रीलंका की सरकार के निरोद पर श्रीलंका बेजा था और जो कैसे हुई अगर सरकार चाहती है कि इस तरह की चीजों को रोका जाए तो कही ना कहीं तो समझोता करने ही पड़ता है और ऐसा ही समझोता 1984 में 1984 में राजीव गाधी प्रधार मंत्री बनते हैं राजीव गाधी जो है यह प्रधार मंत्री बने ठीक हैं और इन्होंने अकाली दल के अध्यक्ष थे अध्यक्ष हरचद से लोकोवाल अब देखो इसे राजीव गाधी और हरचद से लोकोवाल समझोता कहा जाता है या इसे पंजाब समझोता भी कहा जाता है या इसे क्या कहा जाता है पंजाब समझोता अब देखो इसमें क्या क्या प्राध्धान किये गए हम देखेंगे चंडीगड को लेकर बड़ा एक विवाद था तो चंडीगड को लेकर जो विवाद था चंडिगड पंजाब को दे दिया गया इस समझोते के अनुसार चंडिगड जो है वह पंजाब को दे दिया पंजाब और हर्याना के बीच में सीमा विवाद था पंजाब और हर्याना सीमा विवाद इसको सुलजाने की बात की गई और कहा कि इसके लिए जो आयोग है वह बनाए इसके अलावा पंजाब और हर्याना के बीच में रावी और व्यास नदी जल विवाद था इसके लिए अलग ट्रिबुनल बनाने और इन सब के सुलजाने की जो बात है वह की गई एक ट्रिबुनल बनाने की बात की गई इसके बाद हाला की हम देखेंगे कि ऐसा नहीं है कि पूरी तौर पर जो शान्ती है वह हो गई थी ठीके इसके बाद भी देखेंगे हम की उग्रवाद जो है वह कही न कहीं चलता रहा ठीके समझोते तौरंत जो एक हिंसा का चक्र चल रहा था वो तो कहीं न कहीं इससे रुख गया लेकिन फिर उसके बाद भी इस्थाई रूप से शान्ती पंजाब में नहीं हो पाई ठीके हम देखेंगे कि 1992 में पंजाब में जब चुना हुए तो 24 परसेंट वोटिंग हुई थी सूचो 24 परसेंट वोटिंग हुई थी है ना तो यहाँ पर पंजाब में रह रहका जो गरवाद अलगाववाद की भावना पनप रही थी सरकार के द्वारा बार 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 बहाँ पर देखें सशस्त्र सुरक्षा बल को लगाना भाटी सेना का नियंतर करना रास्पती साशन जैसी ववस्था है तो इन सभी ववस्थाओं की द्वारा जो कंट्रोल है वह किया गया ठीक है ख्लियर है चलिए अब हम लास्ट बात करेंगे पूर्बोत्तर की ख्लियर हुआ किसरी बात पंजाब की होगी जब मुकिश्मीर की होगी द्रविडान दोलन हो गया थोड़ी सी बात पूर्बोत्तर की करते कि यहां के किस तरीक से स्वायतता की मांग उठ रही थी क्यों अलग रास्ट की मांग और सारी चीज़े हो रही थी हर जवाकी अपनी अलग कहानी पूर्बोत्तर की कहानी को समझते हैं देखो पूर्बोत्तर की जब हम बात करेंगे बच्चो तो सेवन सिस्टर से ने कहा जाता है साथ बहने अभी वर्टबान हम कहें साथ बहने कहा जाता है और भारत से जो है ये एक बाइस किलो मीटर सक्री पट्टी से जड़ा हुआ है 22 किलो मीटर लंबी जो सक्री पट्टी है इससे जो है ये जुड़ा हुआ है हम देखेंगे भारत के विकास में मादला भारत के बाकी शेत्रों से एक तरह से अलग खलग पड़ गया तो यहाँ पर कारण क्या था उठने का पुर्वोत्तर में अगर हम देखें कि अलगावबाद की भावदा उठी अलगावबाद इसका रेजन जो था कि बाकी भारत से या भारत की शेश हिस्सों से अलग खलग था ठीक अलग खलग पड़ गया तक्दम isolated type हो गया था आगे देखो यहां का जो विकास हो उस पर ध्यान नहीं दिया गया विकास पर ध्यान नहीं दिया और यहां पर शणनार्थी संकट बना रहा क्योंकि पडोसी राज्जियों और जो अंतरास्टी यहां पर बॉन्डीज बनी हुई थी बाकी देश थे तो शर्णार्थी बहुत ज़ादा यहां पर आते रहे तो शर्णार्थियों का संकट था इससे पहचान भाषा और संस्कृति का पैदा हो गया आर्थिक पिछडापन था विकास नहीं था आर्थिक रूप से भी पिछडापन था समटाइम्स क्या लगता है कि जैसे आप किसी पर डिपेंड हो कि नहीं हमारा यह काव कर दूँ अब उस पर ध्यार नहीं दिया तो चलो हम खुद कर लेंगे वह आली बात हो जाती है ऐसे में क्या है कि जब राज्यों को ऐसा लगता है या फिर भारत के किसी एक भाग या राज्यों को किसी शित्र को ऐसा लग रहा है कि उसके डैवलोप्मेंट पर प्रॉपर ध्यार नहीं दे जैसे भी मालूब बुंदिल खंड को अलग राज्य बनाने की बाग हो रही है के बाद आज भी ये चीज़े रुख थोड़ी गई है आज भी अलगावा शेत्रवाद अगर नहीं हो था तो यूपेसी के में इसके स्लेबस में टॉपिक रखे क्यों जाते क्योंकि अगर आप एक ब्यूरोक्रेट बनने वाले हैं अगर आप सिविल सिवक बनना चाहते हैं तब कही न कहीं इन सभी प्रक्रियाओं, इन सभी समस्याओं के लिए आपका सोल्यूशन और धिमाग लगेगा और ऐसे में अगर इन समस्याओं को नहीं समझोगे, क्या हल दोगे तो यहाँ पर देखो कि शड़नार्थियों की समस्या की बात करें, आर्थिक पिछड़े प दूसरा मुद्ध था अलगाववाद और तीसरा मुद्ध था बाहरी लोगों के खिलाप अंदोलन है ना और इस तरीके से हम देखेंगे कि जो पूर्वुत्तर है उसमें ये तीन मुद्धे राजनीती में बड़े ही संवेदन शील माने जाते थे देखो हमने देखा कि ये ज चीन, म्यामार और बांगलादेश आप देखेंगे कि जब अवनाचरप्रदीश का कुछ हिस्सा जिससे की नेफा कहा जाता जिस पर चीन ने आक्रमण भी किया था तो यहाँ पर चीन उसको अपना भाग एक तरीके से मानता था तो यहाँ पर चीन हो गया म्यामार और जाता है इसे भी यहाँ पर लिख लीजिए दक्षिन पूर्व एशिया का दक्षिन पूर्व एशिया का प्रवेश्द्वार किसे कहा जा रहा नौर्थ एस्ट को क्योंकि बाकी कनेक्टिविटी इसे बन रही है बागी देशों की साथ है न सो दक्षिन पूर्व एशिया का प्रवेश्टवार इसे कहा जा रहा है अब देखो बच्चों कि यहाँ पर आपको अब देखो यहाँ पर स्वायतता की मांग कैसे शुरू होती है उसको थोड़ा सा समझते है ठीक है मैं अब आपको दिख रहा है पहले अगर हम केवल यह रहा मनिपूर और यह रहा त्रिपुरा यह बताओ कि नौटिस्ट के वो कौनसे स्टेट है जहाँ से होकर ट्रॉपाइक ओफ केजर कर गरेखा गुजरती है सो त्रिपुरा और मनिपूर की अगर हम बात करें इन दोरों के अलावा बाकी जो एरिया है था पहले यह सारा क्या था असम का हिस्सा मारा जाता था लेकिन हुआ क्या कि जब असम सरकार के द्वारा असमी जो भाशा है असमी जो भाशा है वह गेर असमी भाशा लोग मतलब असमी भाशा को थोपा गया असमी जो भाशा है इसको क्या गया थोपा गया और जब इसे थोपा गया तब ऐसे में अलग शेत्र की मांग जो है वह शुरू हो गई इसके बाद बाके जो शेत्र है उसकी मांग जो है वह स्टार्ट हो जाती है ठीके तो यहाँ पर हम देखेंगे कि मनेपुर और त्रपडा को छोड़ दिया जाए तो पूरा इलाका सिमी भाशा को थोपा और यहाँ से आटोनॉमी की जो देमांड है वह शुरू हो गई फिर उसके बाद हम देखेंगे कि असम से अलग होकर बाद में अरुनाचल बना असम से अलगोकर बाद में जो है अरुनाचल प्रदेश, नागा लेंट, मेखा लें, मिजोरम, ठीके, ये बाद में बनेगे नागा लेंट, मतलब इसको पूर्ण राज का दर्जा दिया गया था भारती संग में, ये उनका क्राम है, ये उनका क्राम है कि औरे Cherry «96-63 में नागालेंड, को पूर्ण राज का दर्जा दिया गया, हलाकि नागालेंड और कुछ यहा के लोगों का मानना था की कभी भी जो भारत है बारतिये और जो ब्रिटिश थे उन्हों ने यहां पर साशन नहीं किया साशन, इसलिए ये भारती संग का हिस्सा नहीं ठीक है ऐसा माना जाता था यहां के लोगों के द्वारा मनिपो तुपरा मेगाले 72 75 में सिक्किम और 87 में मिजोरम और अर्वनाचल को पूर्णराज का दर्जा दिया गया था यह बात आपको याद रठी है चले नेक्स हम देखते हैं अब यहां के स्वायतता की मांग को तो हम हमने असमी भाशा से समझ लिया ठीक है आगे हमें देखना है अलगाव वादी आदोलन कैसे शुरू हुए अलगाव वादी आदोलन शुर्वात हम करेंगे मीजो पर्वती एरिया से शुर्वात हम करेंगे मीजो पर्वती शेत्र से मीजो पर्वती शेत्र जो की असम के अंदर गथी असम घाटी के अंतर गथी एक स्वायत शेत्र की मांग करने लगा असम घाटी के भीतर स्वायत जिला ठीक है स्वायत जिले की मांग करने लगा और ऐसे में यहाँ पर एक पॉलिटिकल पार्टी हमरी राज़तिक संग कह सकते हैं मीजो नेशनल फ्रंट बनाया गया मीजो नेशनल फ्रंट ठीक है किसके नेत्र तुमें लाल जेंगा लाल डेंगा के नेत्र तुमें और यहाँ पर जिस तरीके की घटनाय सुरू हुई वो सशस्त्र विद्रो हुए था सशस्त्र विद्रो हुए था जो कि 1966 से इनके लोगों के द्वारा शुरू किया गया और ऐसे में जब भारती सेना ने यहाँ पर हस्तक्षिप किया नेक्स्ट घटना क्रम क्या था? कि जब सशस्त्र विद्रो हो गया तब तो भारती सेना जाएगे काबू करने तो भारती सेना के द्वारा यहाँ पर काबू किया गया और जब काबू किया गया तो यहाँ से अलगाववाद की भावना और बढ़ गई अलगाववाद की भावना बढ़ गई ठीक है? अब 1986 में यहाँ पर समझोता हुआ 1986 1986 1986 राजीव गांधी और लाल देंगा ठीक है? इनके बीच में समझोता हुआ मिजोरम को पूर्ण राज बनाया इसके बाद क्या हुआ बच्चों? मिजोरम को पूर्ण राज का दर्जा दिया गया मिजोरम को पूर्ण राज राज का दर्जा बिला और यहाँ पर जो लाल देंगा थे यहाँ के सी एम बनते हैं ठीक है? नागा लेंट की आगे हम बात करें देखो नागा लेंट में क्या हुआ था? कि यहाँ पर 1951 के असपास कुछ समू ऐसा है जिसने कहा कि चलो हम स्वातंतर हैं तो रह रहे के कुछ ऐसी जगा से मांगे उठ रही थे और वो खुद को स्वातंतर जो हैं वह होशित कर रहे थे क्लियर रहे? नेक्स देखते हैं अब देखो सिक्किम का विलाई कब हुआ? सिक्किम का विलाई इसमें एक और बाहर ही लोगों के खिलाफ आंदोलन जिसमें आप देखेंगे कि अभी भी अगर नागरिक ता संशोधन बेलिया अधिनियम जो भी आए सबसे जादा जो नागरिक रेजिस्टर की बात करें इन सपीका विलाई जादा तर नौट इस्ट में हुआ क्यों हुआ? क्या इसके रीजन थे? सॉलूशन इसका क्या है? यह आपके लिए करेंट की इशूज हो गए इसके अलावा देखो चाहें स्टुडेंट यूनियन की बात करें असम में बाहरी लोगों के खिलाफ आंदूलन चला ताकि उनकी संस्कृती सेफ रहे यह बाहरी लोगों के खिलाफ आंदूलन यहाँ पर चले ठीक है? 85 में हम देखेंगे कि राजीव गांधी के साथ एक समझोता हुआ चीज़े थोड़ी ठीक हुई अब लास्ट हम देखेंगे अच्छा सिक्किम का और देख लेते हैं आजादी के समय सिक्किम को भारत की शन्नागती प्राप्ति है ना शन्नागती तो थी लेकिन यह सिक्किम में भारत का अंग नहीं था आप सोचेंगे कि यह कब बना कैसे बना है न तो यहां पर देखो बच्चों पहले जो चुनाव में जानते हैं 1974 में पहले लोकतांत्रिक चुनाव सिक्किम जो पहला एक जविक राज्य भी है और गनिक स्टेट भी है इसमें कॉंग्रेस को जीत मिली थी और यहँ पार्टी शिक्किम को भारत से जोडने के पक्ष में थी ठीके एक सै प्रांत बनने की यहां पर कुशिश की 75 अप्रेल में एक प्रस्ताव पारित किया और पूर्ण विलैकी बात जो है वे की गई तो 1975 में एक तरीके से पूर्ण राज जो है वे सिक्किम का बना ठ तो देखो 1947 में अंग्रेजी सामराजी तो खतम हो गया था लेकिन पुर्टगाल और ने पुर्टगालियों ने गोवा और दवंदी आपको पता होगा कि जो आज समाननागरिक सहेता आर्टिकल 44 की बात चल रही है केवल गोवा ऐसा राज्य है जिसमें समाननागरिक सहेता जो तो यहाँ पर पुर्टगाल ने कहाँ पर गोवा और दवन दीप पे अपना जो साशन है वुकर रखा था तो यहाँ पर सबसे लंबे साशन काल में पुर्टगाल ने क्या कि गोवा की जनता का दवन किया और नागरिक अधिकारों से वंचित रखा यहाँ पर धर्ण दिसम्बर 1961 में भारतिय सेना यहां पर भेजी गई दिसम्बर 1961 में जो भारतिय सेना है वैं गोवा में भेज दी गई और गोवा को मुक्त करा लिया गया गया गोवा और दवन दीप है ना गोवा और दव लेकिन तब गोवा को राज नहीं बलकि केंद्र साशित पैदेश का दर्चा दिया गया था चलिए अब देको 1987 में भारा संकाई एक राज बना था यह 1987 तो जब इसे आजाद कराए गया था तब यह केंद्र का दर्चा था ठीक है तो अब एक बार फिर से देख लो अब बस लास्ट आपका पॉइंट बचा है शेत्री आकांशाओ में हमने शेत्र और रास की बात कर ली जम्मु कश्मीर यहां की कुछ स्थानी घट्टा है थोड़ी जादा लगी ना कि कहां पर क्या ह हो रहा है किस वर्ष क्या हुआ कब कौन सी घटना शुरू होई यह एक बार पढ़ने से क्रम समझ में आएगा थोड़े से जादा है ठीक है तो यहां पर जम्मु हाँ अब आप एक अगर आपको चीज़े याद भी ना हो तब भी आप समझ तो गई होगी कि अगर जम्मु क कश्मीर की बात होगी पंजाब की बात होगी पंजाब में भी आपको याद रहे गया होगा कि अच्छा स्वर्ण मंदिर ब्लू स्टार इंद्रा गांधी सिक दंगे शुरवात कहां से हुई राजीव गांधी लोंगोवाल समझोता हुआ शान्ती होगी पूर्वुत्तर की बात की स्वायतता की मांग कैसे शुरू हुई सेवेट सिस्टर जिने कहा जाता है वो कब-कब राज़ुबन एक लिस्ट बना के याद कर लीजेगा पीटी के लिए इंपोर्टेंट है बाहरी लोगों के खिलाफ आदूलों इसमें करंट अफेर देख लेना अब हम पढ़े पतलब हमने अखंडता के साथ-साथ कैसे सबको जो है वैं साथ में रखा हुआ है उसको और हम समझते हैं लास्ट पॉइंट है एक कुश्चन है इसका आंसर भी आप देख सकते हैं इसे जो अब हम पढ़ने वाले हैं भारत का समावेशी सम्विधानिक धाचा छेत्री आकांशाओं को अलगावद की राह पर ले जाने से रोकता है इस कथन की व्याख्य कीजिए नाइस शब्दों में लिखना कि अगर हम सम्विधान की बात करें तो सम्विधान का द्राचा कैसा है कि हमने प्रॉपर तरीके से मतलब शेत्री आकांशाओं अगर हो रही तो उसको दबाया नहीं है उसको दबाया नहीं बलकि उसका हल निकाला है बाचीत के माध्यम से समझोतों को माध्यम से नहीं दिया गया है फिर शेती आकांशाय है भाशाय है कल्चर को लेकर तो उसका भी संबान किया जाए ना कि उसको दबाया जाए तो विवित्ता से जोड के इसको लिखिएगा ठीके तो कैसे अलगाववाद मतलब अरगर विल्कुल भी केंदिसरकार ना जो के कोई समझोते ना करें वहाँ पे केवल दमन करें तो आपको लग रहा है कि बहुत जादा समय तक उस हिससे को जोड के रखा जा सकेगा तब ऐसे में कैसे अलगावाद की राह पर जाने से रोकता है इसकी आपको व्याख्या करनी है ठीके चलो आओ तो देखो चार पॉइंस हम देखते है समाहार और रास्टिया खंड़ता यह कैसे बनेगी हमें कुछ शिख्षा मिलती है यह सब पढ़ने के बाद, यह चैप्टर पढ़ने के बाद, कैसे हम एक लोगतंत्र में ववस्था को बना रखेंगे और एकता को बनाए रखेंगे, हमें कुछ सिख्षा मिलती है, पहली बात तो हमें यह मिलती है, पहली सीख जो हमें मिलती है, कि जो शेत्री आकांशाय है, लोकतांतिक राजनिती का पड़नाम है मुतलब लोकतांतर में अगर लोक चाह रहे हैं कि यह विकास यह जो बात है उठनी चाहिए इस शेत्र का विकास होना चाहिए इस कलचर को फ्रोटक्ट किया जाना चाहिए तो बिसिकली ये इसका एक अभिन अंग की रूप में देखा जाता है ना की खत्रे की रूप में देखा जाना चाहिए सकेंट हम कहें कि शेत्री आकांशाओं को दबाने की जगा लोकतांत्रिक बाथचीत का तरीका अपनाया जाए अगर उसको सप्रेस किया जाएगा दबाया जाएगा तब इससे आंदोलन और भी ज़्यादा हिंसक हो जाएगा वहाँ आपने पंजाब की बात की उसमें राजीव गांदी लोगोवा समझोता असं की बात की वहाँ पर तो इस तरीके से क्या सरकार के द्वारा बार बार समझोते बाचीत सुला डिसकुशन ही सारी चीज़े होती रही शांती की वो हर कोशिश है न तो यहाँ पर इन आकांशाओं को दबाया ना जाए बलकि बाचीत के द्वारा एक जो हल है वह निकाला जाना चाहिए इंपोर्टेंट है यह अगर कुश्यन आता है तब यह चारों पॉइंट लिखने है आपको ठीके सत्ता की साज्यदारी का महत्व समझना अगर आप यह सोचोगे कि केंद्र में केवल एक ही पार्टी की सरकार रहे आप जो छेती सरकार और बाकी सब्सकों प्रतिनिध्व ना दे तब कैसा लगेगा अगर केंद्र में मालेजे कोई एक पार्टी जो कि किसी स्टेट में है अगर उस पार्टी से एक प्रतिनिधी अगर केंद्र में है तब यहाँ पर लोगों को सांत वना रहता है कि हमारी बात देश सुन रहा है हमारी बात संसत तक पहुँच रही है लोग सभाराज सभा तक पहुँच रही है तब ऐसे में क्या कि सत्ता की साजेदारी लोग तंत्र का एक बहुत ही important हिस्सा होता है अगर लोग तंत्र में लोगों का participation ना हो power sharing ना की जाए तब ऐसे में क्या होगा लोगों के अंदर आख्रोश आएगा वो सत्ता जो है पलटने की बात सूचेंगे है ना अगर एक ही दल के पास रहे एक ही party के पास रहे बाकी लोगों को प्रतिदे तो participation ना मिले डेफिनिटली तो यहाँ पर सत्ता की साजेदारी का महत्व समझे सभी की बात सुनी जाए नीतियां जब बनाई जाए उनकी भी बात सुनी समान आर्थिक विकास और असमानता को कम करना पूर्वुत्तर चुकि अलग थलग हो गया था उसका विकास कम था दक्षिन भारत की बात करेंगे तो उत्तर दिन दिन बढ़ता जाए दक्षिन दिन घटता जाए यह असमानता नहीं तो क्या है तो यहां पर एक शित्र का ऐसा विकास हो जाना और दूसरे शित्र में वंचनाए रहें दूसरे शित्र में ऐसे डिस एड्वांटेज एरिया जहां पर सड़क बिजली पानी के सुवधा ना हो तब डेफिनेटली लोगों के अंदर आक्रोश आएगा की सरकार क्या कर रही है और ऐसे में वो अपने विकास के लिए अब तो हम खुद अपनी बात रखेंगे तो ऐसे में क्या होगा कि अगर आर्थिक विकास जो है वे सभी शेत्रों में समान नहीं होता तबी तो अलगावाद की भावना पनप रही है तबी तो जाके बाकी जो भावना है वे पनप रही है तो ऐसे में यह जो सेपर हो वे सरकार की बात को सुरें जैसे कि नकसली एरियास की अगर हम बात करें इस तरह की एरियास में सरकार डेवलप्मेंट के लिए अवेडनेस के लिए बहुत सारे काम करती है है न क्यों करती है ताकि इस तरह की घटनाओं को रोका जाए जो कि हमारी आंत्रिक सुरक्षा त तो ये था आपका लास्ट चलो अब जल्दी से हम देख लेते हैं कि क्या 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 कुश्चिन से निम्निका मेल करे मैच्च दा फॉलोइंग है शेत्री आकांशाओं की प्रकृति और राज्ज मतलब किस आकांशा की अधार पर कौन सा जो स्टेट है उसने सेपरेशन या अल पर नेक्स्ट है पूर्वोत्तर के लोगों की शेत्री आकांशाओं की अभीवक्ति कई रूपों में होती है और बाहरी लोगों के खिलाफ आंदोलन जादा स्वायतता की मांग अलग देश बनाने की मांग करना ऐसी ही कुछ अभीवक्तिया है ठीके तो यहां पर आपको ब बीच में जो समझोता हुआ था जैसे कि चंडिकर पंजाब को दे दिया गया हर्याणा से लेकर जो डिस्प्यूट्स थे जो वाटर डिस्प्यूट्स से उसके लिए बी चुबुरल इन सबका गठन किया गया ठीक है क्या तराव के कारण थे तरक सहित उत्तर दीजे नेक्स कश्मीर की बात करें तो वहाँ पर कश्मीरी मुसल्मान और बाकी सब लड़ा की बात कीजिए कि बहुत दर मुसल्मान बराबर है तो यहां पर अंद्रोने जो विभिनताए हैं उसकी व्याक्या इन विभिनताओं के कारण राज किस तरह अनिक शेत्री आकांशाओं ने सर उठाया कश्मीर की छेत्री स्वायतता के मसले पर विभिन पक्ष क्या है कौन से पक्ष आपको सही जान पड़ते आंसर लिखना पड़ेगा बच्चों तबी सीखोंगे जब इस तरह की आंसर लिखने के लिए थोड़ा से दिमाग चला होगी कि अच्छा इसमें यह यह पो पॉसिबल है वैसे आप देखें कि यूपीसी बहुत अच्छे मांक्स देगा तो 40-50% मैक्स मैक्स होते हैं ठीक है अगर आपको साड़े बारा मैं से 5-6 नंबर मिल रहे हैं बहुत अच्छे मांक्स माने जाते हैं तो अगर आप सारी चीज़ों को ठीक ठीक तरीके से लिख लिख पाते हो, Cuestion की Demand की accordingly लिख पाते हो समझके तक स्वाथे अच्छे नंबर मिलते हैं असम आंडोलन सांस्कृतिक अभivaन और आर्थिक चराबन के अरक थलग हो गया अब इसका विकास नहीं हो रहा इसके लिए Demand करना Auto no me कि हर शेत्री आंदोलन अल्गाववादी मांग की तरफ अग्रसर नहीं हो तो इसका मतलब क्या है अगर छेत्र का आंदोलन हो रहा है किसी भाषा को कि आधार पर हो रहा है कि इस भाषा को प्रमुक्त दी जाए या फिसको recognize किया जाए वो अलग होने की मांग ठोड़ी कर रहा है तो यहां पर यही आपको बताना है कि अगर कोई शेत्री आंदोलन हो भी रहा है तो वो separatism नहीं है वो अलगावाद नहीं चाहता ठीक है कुछ राजनीती नहीं बदलाव जिसमें हम देखेंगे 1947 के बाद से अभी जो वर्तमान में आप देख रहे हैं किस तरह से सरकार काम कर दियो सारे चीज़े एक छोटा सा इसका पूरा scene सबझेंगे तो I hope यह class आपको अच्छी लगी होगी कुछ points अगर आपको लगते हैं तो जब कभी हम revision और test जैसी live classes लेकर आएंगे तब आपके जो doubt session doubts है वह सुलचाए जाएंगे चली मिलते हम अपनी next class में so पढ़ाई करते रहें बच्चो आप सभी अभी आपके पास जो समय है मेंस को अच्छे से प्रिपेर कीजे एक एक topics को अच्छे से प्रिपेर कीजे जो important चीज़े आपको बताए जाती है कि यहां से basic कर लो यह current affair कर लो यह homework कर लो उन सारी चीज़ों को continuously करते रहें हाँ और रिविजन जरूर करते रहें saturday sunday ऐसा आपना time table बना लो कि revision करना है daily तोर पर current affair देख लो तो यह process है continue continue तरीके से चीज़ों को करते रहो तरता consistency UPSC के लिए बहुत important होती है तो जैसे आप hard work करोगे na consistency के साथ definitely जरूर improvement होगा और आप एक average student से एक excellence की तरफ बढ़ेंगे मिल